Hello friends, welcome to the concept YouTube channel. मेरा नाम है vishal chauhan और UPSC CSE prelims के लिए Modern Indian History की हमने जो सीरीज शुरू करी है उसमें आज हम Socio Religious मूवमेंट का पार्ट सेकंड पढ़ने जा रहे हैं। पार्ट फर्स्ट में हमने पढ़ा था कि Socio Religious Reform Movements क्या हैं और फिर ब्रह्मो समाज को समझने की कोशिश करी थी। आज हमें आगे के और समाज जैसे आर्य समाज, वेद समाज, थियोसोफिकल सोसाइटीज, इन सब समाज के बारे में या इन सब Socio Religious Reform Movements के बारे में आज हम समझने की कोशिश करेंगे। लेकिन आज के टॉपिक पर बढ़ने से पहले मैं स्टूडेंट्स को बताना चाहूंगा कि अगर उन्होंने अभी तक मेरे प्रीवियस सेशंस नहीं देखे हैं सो मेक श्योर कि वो एंशिएंट मेडिवल की सीरीज जरूर कवर करें। उसके अलावा मॉडर्न और कल्चर की सीरीज तो अभी चल रही है, राइट। सो डेफिनेटली इन सभी सेशंस को फॉलो करिए थॉरली। इनमें जो मैंने सवाल पूछे उन सवालों के जवाब मुझे कमेंट में दीजिए और अपना फीडबैक जरूर प्रोवाइड करें। आपको जैसा भी लगते हैं इन सेशंस के बारे में, राइट, जो भी आप फील करते हैं मुझे ज़रूर बताइएगा कि आपका क्या ओपिनियन है। उसके अलावा इन सभी सेशंस के पीडीएफ आपको कहां से मिलेंगे? मेरे Telegram Channel Chauhan sir history, right. उसके अलावा सभी Special Classes के लिंक आपको मेरे Telegram Channel पर मिलेंगे। इन Special Classes में हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की सीरीज कवर कर चुके हैं और अब हमारी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज चल रही है। उसके अलावा डायरेक्ट मैसेज कर सकते हैं आप मुझे इंस्टाग्राम पर, इसी सेम नाम से आपको मैं इंस्टाग्राम पर मिल जाऊंगा, ऑलराइट। उसके अलावा अगर आप अपने घर के कंफर्ट में बैठकर UPSC CSE के लिए थॉरली प्रिपेयर करना चाहते हैं तो Unacademy लेकर आया आपके लिए Subscription plans plus and iconic, जिसमें प्लस प्लान में आपको daily live classes, highly structured course, live test and quizzes और unlimited access to the content मिलता है। लेकिन प्लस से ऑलवेज बेटर रहता है आइकॉनिक प्लान्स। क्यों? क्योंकि आइकॉनिक में आपको, आइकॉनिक प्लान्स में आपको personal guidance, test analysis, expert guidelines, study material और स्टडी प्लानर, ये एडिशनल फीचर मिलते हैं। उसके अलावा इंडिया के टॉप educators से पढ़ने को तो आपको मौका मिलता ही है। और weekly one on one personal mentoring एक बहुत बेहतरीन इनिशिएटिव Unacademy ने शुरू किया है, जिसमें इंडिया के टॉप educators से, टॉप UPSC CSE mentors से आपको पर्सनल मेंटरिंग मिल सकती है। मेक श्योर कि आप अवेल करें। उसके अलावा कॉम्बो प्राइजेस रिवील हो चुके हैं, 25% प्लस 10% आपको डिस्काउंट मिल सकता है अगर आप जीएस ऑप्शनल या आइकॉनिक जीएस ऑप्शनल को सब्सक्राइब करते हैं तो, राइट। जीएस ऑप्शनल के प्राइजेस 1 साल, 2 साल या 3 साल के लिए ये आपको यहाँ आपके सामने लिखे हुए हैं और आइकॉनिक जीएस प्लस ऑप्शनल के प्राइसेस ये हैं, राइट। सो जल्द से जल्द सब्सक्राइब करें, this is the right time to subscribe. और अगर आप सब्सक्राइब कर रहे हैं तो डेफिनेटली मेरा कोड यूज कीजिएगा CHAUHANSIR history, ताकि आपको मिले डिस्काउंट और मुझे मिले आप लोगों का सपोर्ट। उसके अलावा अगर आप सिक्सटीन्थ जून तक सब्सक्राइब करते हैं तो एक ईयर का प्लान आपका मेंस 2022 तक वैलिड रहेगा और 2 ईयर का प्लान आपका अगर आप लेते हैं तो मेंस 2023 तक वैलिड रहता है। सब्सक्राइब करने के लिए कोड यूज कीजिएगा CHAUHANSIR history। उसके अलावा ग्रेट लर्निंग वीक चल रहा है क्योंकि इसमें महा सब्सक्रिप्शन का एक्सटेंशन है, मेंस तक के लिए है, राइट। 25% प्लस 10% का कॉम्बो जो है वो आपको अवेलेबल है। उसके अलावा 10 ऑप्शनल कार्निवल लॉन्च होने जा रहा है 16 जून को और नोट्स जो हैं वो अवेलेबल हैं हिंदी और इंग्लिश में। तो ये ऑप्शनल कार्निवल क्या है, देखिए geography, anthropology, sociology, agriculture, history, Hindi literature, public administration, economy, PSIR और साइकोलॉजी, इन सब ऑप्शनल के कोर्सेज जो हैं वो 16 जून से शुरू होने जा रहे हैं। सो मेक श्योर कि आप सब्सक्राइब करें, this is the right time to prepare for optional, right. उसके अलावा अगर आप एक साथ पेमेंट नहीं करना चाहते हैं या नहीं कर सकते हैं तो लोन फॉर UPSC बहुत बेहतरीन इनिशिएटिव है Unacademy का, जिसमें कोई प्रोसेसिंग फीस नहीं, कोई इंटरेस्ट नहीं लिया जाएगा, कोई हिडन चार्ज नहीं होगा, बहुत मिनिमल सा पेपर वर्क, बहुत जल्दी अप्रूवल हो जाएगा और बहुत फ्लेक्सिबल टर्न है और हर नई वीडियो के नीचे आपको लिंक सारे अवेलेबल है। उसके अलावा 20 बुक्स का सेट, जैसे कि मैंने आपको बताया, फिजिकल नोट्स UPSC CSE के लिए, जीएस के नोट्स जिसमें 100% सिलेबस कंप्लीट हो रहा है, मेक श्योर कि आप डेफिनेटली इसको अवेल करें, राइट। उसके अलावा 1 ईयर के बैचेस, 2 ईयर के बैचेस, एनसीईआरटी बैचेस, फिनिक्स रिवीजन बैचेस शुरू हो रहे हैं। मेक श्योर कि आप सब्सक्राइब करें और अपनी जर्नी शुरू करें। फ्री टेस्ट सीरीज अवेलेबल है, पाथ फाइंडर, राइज और वर्ल्ड अफेयर्स अनलॉक करने के लिए कोड यूज कीजिएगा CHAUHANSIR history, ताकि आपको मिले डिस्काउंट अगर आप किसी सब्सक्रिप्शन प्लान को ले रहे हैं तो, राइट, और मुझे मिले आप लोगों का सपोर्ट। उसके अलावा स्कॉलरशिप टेस्ट Unacademy Combat हर संडे होता ही है 11 बजे, आप लोग जानते ही हैं, हिंदी और इंग्लिश दोनों में अवेलेबल है। 60 क्वेश्चंस इन 60 मिनट्स, एनरोल करने के लिए कोड यूज कीजिएगा CHAUHANSIR history। 4 करोड़ रुपए के पूल में से आपको स्कॉलरशिप मिल सकती है। ऑलराइट, सो शुरू करते हैं। आज हमें शुरू करना है आर्य समाज के साथ, लेकिन Socio Religious Reform Movements के बारे में एक थोड़ा सा बैकग्राउंड प्रिपेयर करते हैं, है ना। देखते हैं हमने अभी तक क्या पढ़ा। तो पिछले सेशन में या उनसे पिछले सेशन में अभी तक हमने क्या देखा कि किस तरह 18th century India में क्या-क्या घटनाएं घटी, है ना। डिक्लाइन ऑफ मुगल से लेकर राइज ऑफ इंडिपेंडेंट स्टेट से लेकर फॉरेन इन्वेजन से लेकर और फिर यूरोपियन आपस में राइवलरी से लेकर फिर ब्रिटिश ने किस तरह फ्रेंच को हराकर बंगाल पर एक्सेशन किया और फिर बंगाल के रास्ते फिर धीरे धीरे उन्होंने पहले मैसूर को कंट्रोल किया, मराठों को कंट्रोल किया, सिखों को कंट्रोल किया, यानी कि इंटरनल थ्रेट्स को सबको न्यूट्रलाइज किया अलग अलग पॉलिसीज के माध्यम से, वॉर के माध्यम से भी और डिप्लोमेसी के माध्यम से भी। और फिर उसके बाद उन्होंने जो आस पड़ोस की शक्तियां हैं, यानी कि जो नेबरिंग कंट्रीज हैं, नेपाल है, बर्मा है, तिब्बत है, अफगानिस्तान है, उन सबको कैसे सबड्यू किया। तो एटीन्थ और नाइनटीन्थ सेंचुरी के ये सारे इवेंट्स हमने सबसे पहले पढ़े, यानी कि अंग्रेजों के द्वारा क्या एक्शन है। सबसे पहले तो 18th century India की क्या सिचुएशन रही जिस वजह से यूरोपियन शक्तियां भारतीयों पर हावी हो गई।
राइट। सो ब्रिटिशर्स के क्या एक्शन रहे, अब उन्होंने पॉलिटिकली अधिकृत किया जितना भी रीजन रहे अपने कंट्रोल में लेकर आए, उसके लिए एडमिनिस्ट्रेशन होना चाहिए, तो हमने सिविल सर्विसेज के डेवलपमेंट देखा, हमने पुलिस सर्विसेज का डेवलपमेंट देखा, हमने जुडिशरी का डेवलपमेंट देखा। इस पूरे एम्पायर को चलाने के लिए इकोनॉमी होनी चाहिए स्ट्रांग, तो हमने देखा कि किस तरह उन्होंने लैंड रेवेन्यू सिस्टम क्या क्या जो है वो अप्लाई किए भारत में अंग्रेजों ने। उसके अलावा फिर हमने तीन फेजेस में देखा था, राइट। सबसे पहला जो है वो मर्केंटाइल फेज था, फिर, अ, क्या बोलते हैं फ्री ट्रेड का फेज था, और फिर कैपिटल इन्वेस्टमेंट का फेज था। डी इंडस्ट्रियलाइजेशन किस तरह हुआ, ड्रेन ऑफ वेल्थ किस तरह हुआ, तो ये सारे पॉइंट्स हम समझ चुके हैं एटीन्थ और नाइनटीन सेंचुरी के, राइट। उसके बाद नेक्स्ट चीज जो हमने पढ़ी वो थी Socio Religious Reform Movements, है ना। अंग्रेजों ने जो एक्शन लिए, भारतीयों ने क्या रिएक्शन किया उसका नाइनटीन्थ सेंचुरी में। नाइनटीन सेंचुरी में मैंने आपको बताया कि किस तरह एक मिडिल क्लास डेवलप हुआ जिसकी जरूरत थी अंग्रेजों को, लेकिन वो मिडिल क्लास वेस्टर्न तर्ज पर एजुकेट होकर अवेयर हो गया। उनको समझ आ गया कि भारतीय सोसाइटी में कुरीतियां फैली हुई हैं, इंडियन सोशल जो स्ट्रक्चर है या जो रिलीजियस जो कस्टम्स हैं, जो, अ, प्रैक्टिसेस चलती आ रही हैं, वो करप्टेड है, उनको ठीक करना जरूरी है। वहां से हमें Socio Religious Reform Movements देखने को मिलते हैं। Nineteen century India, reaction of Indian intelligentsia, ठीक है, भारतीय जो इंटेलिजेंशिया है उसका क्या रिएक्शन देखने को मिलता है हमें। बंगाल से शुरुआत होती हुई नजर आती है ब्रह्मो समाज के रूप में। राजा राम मोहन रॉय हमें पाइनियर नजर आते हैं इस काम में, तो वो हमने पिछले सेशन में समझा है, राइट। सो आई होप ये बैकग्राउंड, ये कहानी इस तरह आपको प्रिपेयर्ड रहती होगी अच्छे से। मेरी कोशिश यही रहती है कि ये कहानी, ये टाइमलाइंस आपको, क्योंकि बहुत सारे बच्चे कहते हैं कि सर डेट्स नहीं याद होती, डेट्स नहीं याद होती, डेट्स याद नहीं रखनी होती, रिवाइज करो डेट्स को, कॉन्सेप्ट समझो। जैसे मैंने बोला ना 18th Century India में क्या हुआ, नाइनटीन सेंचुरी इंडिया में क्या हुआ, अगर आपको एक बार कॉन्सेप्ट तैयार हो गया, राइट, फिर उसके बाद डेट्स तो एग्जाम्पल्स हैं, ये जुड़ते चले जाएंगे अपने आप ही। आपको पता होना चाहिए कि जैसे अगर 18th century decline of Mughal के कारण क्या हैं और कंसीक्वेंसेस क्या हुए, राइट, पुराने कॉजेज क्या हैं जहांगीर के समय से, शाहजहां के समय से, फिर औरंगजेब ने क्या किया, फिर, अ, लेटर मुगल्स ने क्या किया। तो अग-, अगर आपको कॉन्सेप्ट तैयार है तो फैक्ट्स अपने साथ जुड़ते जाएंगे, ठीक है। Same goes for nineteen century India. Nineteen century India में अंग्रेजों ने क्या क्या किया, राइट, इकोनॉमिक पॉलिसी क्या रही, उनकी एडमिनिस्ट्रेटिव पॉलिसी क्या रही, उसके रिएक्शन में फिर भारतीयों ने क्या किया। देखिए अभी इसके बाद, इस Socio Religious Reform Movements के बाद हम पीजेंट मूवमेंट्स देखेंगे, भारतीयों का रिएक्शन, है ना, अंग्रेजों की जो इकोनॉमिक पॉलिसीज रही, जो एडमिनिस्ट्रेटिव पॉलिसीज रही, जो रिलीजियस एक्लेसियास्टिकल एक्टिविटीज जो की गई हैं क्रिश्चियन मिशनरीज द्वारा, उनके खिलाफ भारतीयों ने क्या रिएक्शन दिया। तो ये तो Socio Religious Reform Movements के रूप में हम इंडियन इंटेलिजेंशिया का रिएक्शन देख रहे हैं, लेकिन पीजेंट मूवमेंट, ट्राइबल मूवमेंट्स के रूप में हम देखेंगे कि भारतीय जो क्या बोलते हैं, जो पीजेंट है ऑब्वियसली, जिन्होंने पीजेंट्स ने क्या रिएक्शन दिया, ठीक है, ट्राइबल्स ने क्या रिएक्शन दिया। फिर 1857 की रिवॉल्ट हम देखेंगे लास्ट में फाइनली, उसमें हम देखेंगे कि जो इंडियन रूलिंग क्लास थी जो दुखी हो गई थी, फिर उन्होंने कैसे रिएक्ट किया, राइट। सो अंग्रेजों के क्या क्या एक्शन रहे और फिर भारतीयों के क्या क्या रिएक्शन रहे। तो मॉडर्न पढ़ने के लिए खासतौर पे एटीन्थ और नाइनटीन्थ सेंचुरी की मॉडर्न इंडियन नेशनल मूवमेंट एक अलग खेल हो जाएगा हमारा फिर, राइट। इंडियन नेशनल मूवमेंट को मैं अलग तरीके से समझाऊँगा, लेकिन एटीन्थ और नाइनटीन सेंचुरी में यूरोपियंस या ब्रिटिशर्स द्वारा लिए गए एक्शंस और फिर भारतीयों द्वारा किए गए रिएक्शंस। अब भारतीयों में इंटेलिजेंशिया जो है, भारतीयों इंडियंस का, राइट, इंडियन इंटेलिजेंशिया जो था, उन, उन्होंने Socio Religious Reform Movements के रूप में रिएक्शन दिया, ठीक है। यही Socio Religious Reform मूवमेंट धीरे धीरे नेशनैलिटी की भावना लेकर बैठे अपने अंदर और किस तरह नेशनल मूवमेंट में कन्वर्ट हो गए, कितने हद, किस हद तक कन्वर्ट हुए, because I always say that there is no such thing as 100%, right. तो जो इंटेलिजेंशिया है, फिर उसके बाद जो पीजेंट्स हैं इंडिया के, जो ट्राइबल्स हैं इंडिया की, जो रूलिंग क्लास है इंडिया की, प्रीस्टली क्लास है, ठीक है, not just Hindus but Muslims, Jains, इन सब के रिएक्शंस अलग-अलग हम देखेंगे, ठीक है। फिर इंडिया के स-, अ, जो सोशल क्लासेस हैं, राइट, जो ब्राह्मणिकल क्लास है उन्होंने कैसे रिएक्ट किया, या जो अपर क्लासेस हैं उन्होंने कैसे रिएक्ट किया, जो वर्ण व्यवस्था के हिसाब से जो निम्न, निम्न क्लासेस हैं उन्होंने कैसे रिएक्ट किया, ठीक है। तो हमें इन सभी रिएक्शंस को समझना है अच्छे से। सो आई होप आपको एक्शन और रिएक्शन का फंडा जो है वो थोड़ा समझ आता होगा। अंग्रेजों के एक्शंस क्या क्या हैं, पॉलिटिकल एक्टिविटी क्या क्या की, इकोनॉमिक एक्टिविटी, ठीक है, इकोनॉमिक पॉलिसीज क्या क्या थी, एडमिनिस्ट्रेटिव पॉलिसी क्या क्या रही इनकी, डिप्लोमेटिक पॉलिसीज क्या क्या रही भारतीयों के लिए। अब भारतीयों में भी पीजेंट्स के लिए क्या पॉलिसी रही, प्रीस्टली क्लास के लिए क्या पॉलिसी रही, ट्राइबल्स के लिए क्या पॉलिसी रही, रूलिंग क्लास के लिए क्या पॉलिसीज रही, ठीक है, हिंदुओं के लिए क्या पॉलिसीज रही, मुस्लिम्स के लिए क्या पॉलिसीज रही। तो ये रिएक्शन है अंग्रेजों के, और फिर भारतीयों के रिएक्शन हमें समझने हैं। एटीन्थ और नाइनटीन सेंचुरी इंडिया तो इसी तरह कवर हो जाएगा हमारा। फिर इन कांग्रेस की स्थापना और इंडियन नेशनल मूवमेंट या नेशनैलिटी की भावना आना और इंडियन नेशनल मूवमेंट जो डिजाइन हुआ है उसके लिए मैं अलग फॉर्मूले प्रोवाइड करूँगा। लेकिन एटीन्थ और नाइनटीन वहाँ पर भी कहीं ना कहीं एक्शन रिएक्शन का फॉर्मूला हमारा लग जाएगा, ठीक है। सो आई होप ये फॉर्मूले आपको मेरे समझ आ रहे होंगे। एंशिएंट और मेडिवल के लिए मैंने आपको इंट्रा डिसिप्लिनरी अप्रोच समझाई है ना, जो हिस्ट्री एज ए डिसिप्लिन के छह सब discipline, history as a subject के छह डिसिप्लिन बैठते हैं हिस्ट्री के अंदर, political history, administrative history, economic history, religious history, cultural history, right, social history. तो इन सबको जोड़कर पढ़ा हमने, एंशिएंट और मेडिवल तैयार करी। मॉडर्न के लिए क्या है हमारी, क्या फॉर्मूला है हमारा, एक्शन और रिएक्शन की थ्योरी पढ़नी है हमने।
आई होप आपको बैकग्राउंड तैयार हो गया होगा, वार्म अप हो गया होगा अच्छे से। अब शुरू करते हैं आर्य समाज के साथ। तो आर्य समाज देखिए है क्या, एक्शन और रिएक्शन में समझने की कोशिश करेंगे हम, क्योंकि हमारा देखिए ये सेशंस भले ही प्री ओरिएंटेड है, लेकिन इन सेशन से जो कॉन्सेप्ट मैं निकाल कर दूंगा आपको, वो कॉन्सेप्ट आपको कहाँ काम आएगा, मेंस की आंसर राइटिंग में, ठीक है। तो मेंस के लिए थोड़ा थोड़े कॉन्सेप्ट मैं यहाँ पर देने शुरू कर रहा हूँ, लेकिन जब हम थॉरली जीएस वन के लिए, बहुत सारे स्टूडेंट पूछते हैं कि सर जीएस वन के लिए कब शुरू होगा, तो मैं आपको पहले कई बार बता चुका हूँ। अभी हमारी मॉडर्न और कल्चर की सीरीज चल रही है, कल्चर की सीरीज खत्म होते ही मैं ज्योग्राफी शुरू करूंगा, कल्चर के खत्म होते ही, और मॉडर्न की सीरीज खत्म होते ही मैं एंशिएंट से पकड़ूंगा ऑप्शनल का, ठीक है। वहां से हमारी मेंस की तैयारी हो जाएगी शुरू। मतलब एक साइड ऑप्शनल के लिए पकड़ूंगा और एक साइड जीएस वन मतलब वर्ल्ड हिस्ट्री और Modern History और पोस्ट इंडिपेंडेंस वो सब करवाना शुरू करूंगा, राइट। तो प्री के लिए पहले सेशंस कवर हो जाएं, फिर उसके बाद हम मेंस के लिए शुरू कर देंगे। तो प्री के सेशंस आपको थॉरली लगाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि इनमें बहुत छोटे छोटे बारीक बारीक कॉन्सेप्ट उठा रहा हूं मैं, जो कि आपको बहुत काम आएंगे, ठीक है। सो खैर शुरू करते हैं आज का टॉपिक। आर्य समाज से हम समझने की कोशिश कर रहे हैं कि आर्य समाज क्या है। पहला पॉइंट देखिएगा, Arya Samaj was established by Swami Dayanand in 1875 at Bombay. अब दयानंद सरस्वती जी के बारे में अगर आप पढ़ेंगे तो दयानंद सरस्वती साहब 1875 से काफी पहले से एक्टिव थे, और जो आर्य समाज के कोर बिलीफ्स हैं, आर्य समाज के जो प्रिंसिपल्स हैं, उन प्रिंसिपल्स को वो प्रोपेगेट करने की कोशिश कर रहे थे वो, ठीक है। बॉम्बे का आर्य समाज एस्टेब्लिश होने से पहले गुजरात में राजकोट का आर्य समाज एस्टेब्लिश हुआ था, या उससे भी पहले उत्तर प्रदेश में आर्य समाज की, मतलब एटीन क्या बोलते हैं, एटीन सिक्सटीज वाला जो डेकेड था ना, इस डेकेड में स्वामी दयानंद सरस्वती जी उत्तर प्रदेश वाले एरिया में एक्टिव थे। जो प्रेजेंट डे उत्तर प्रदेश है, उस समय का United Province of Awadh and Agra, right, Awadh and Agra का यूनाइटेड प्रोविंस था, उस एरिया में एक्टिव थे। और जितने भी इंपॉर्टेंट शहर है वहां पर वो अपने फॉलोअर्स इकट्ठा कर रहे थे, लेकिन वो बात नहीं बन पा रही थी, ठीक है, मतलब बड़े लेवल पर उनके साथ फॉलोइंग नहीं जुड़ रही थी। फिर उनको बॉम्बे इनवाइट किया गया और बॉम्बे उन्होंने जो है वो धीरे धीरे अपनी मतलब भाषण वगैरह, मतलब स्पीचेस वगैरह देनी शुरू करी, फॉलोअर्स इकट्ठा किए, और फाइनली 1875 में उन्होंने बॉम्बे में एस्टेब्लिश कर लिया Arya Samaj, right. So point मेरा ये, अब देखिए आर्य समाज के बारे में जो ये डेप्थ में, ठीक है, 1875 से पहले की जो कहानी है ये हम मेंस में पढ़ेंगे, मेंस के लिए पढ़ेंगे, और ऑप्शनल के लिए तो खास तौर पे वहां पर मैं समझाऊंगा आपको मैं, ठीक है, कि इससे पहले दयानंद सरस्वती की कहानी क्या थी, क्या इवेंट्स रहे जिसकी वजह से जैसे राजकोट वाला जो मैंने आपको बताया आर्य समाज वो सक्सेसफुल हो सका या नहीं, ठीक है। जो बॉम्बे का आर्य समाज है उससे पहले राजकोट में भी आर्य समाज एस्टेब्लिश किया गया था, लेकिन उसको प्री के लिए जो है वो ज़्यादा इंपॉर्टेंस नहीं दी जाती है, राइट।
ठीक, 1872-73 में और भी छोटे-छोटे लेवल पर आर्य समाज एस्टेब्लिश किए थे, लेकिन एक सब्सटेंशिएटिव असर ला सकने वाला जो आर्य समाज एस्टेब्लिश हुआ वो 1875 में बॉम्बे में एस्टेब्लिश हुआ। ठीक है, he wanted to revive Hinduism from within. तो मैंने आपको दो बताए थे, रिवाइवलिज्म और दूसरा कौन सा है, रिफॉर्म। दो चीजें बताई थी मैंने आपको कि रिफॉर्म लाने की कोशिश की जाएगी, यानी कि जो ऑलरेडी चली आ रही प्रैक्टिसेस है उनको ठीक करने की कोशिश की जाएगी, या तो ऑलरेडी चली आ रही जो प्रैक्टिस है उनकी जगह पुरानी प्रैक्टिसेस को रिवाइव किया जाए। तो आर्य समाज क्या है, कई जगहों पर रिफॉर्म मूवमेंट लिखा होता है, बट आर्य समाज बेसिकली एक रिवाइव मूवमेंट है। वो हिंदुइज्म को रिवाइव करना चाहते हैं। वो कह रहे हैं कि वेदों की ओर चलो, राइट, जो वैदिक संस्कृति है उसको वापस रिवाइव किया जाए। Same goes for Brahmo Samaj, लेकिन Brahmo Samaj is a combination of reformism and revivalism. देखिए हर जगह ऑलमोस्ट आपको सभी रिलीजियस, नॉट सभी, लेकिन जित, uh, मैं आपको मेंशन कर दूंगा कि कौन सा रिफॉर्म मूवमेंट रिवाइवलिज्म की तरफ जा रहा है, कौन सा रिफॉर्मिज्म की तरफ जा रहा है, या कौन से में, कौन से में दोनों एलिमेंट है। यानी जैसे ब्रह्मो समाज में आपको रिवाइवलिज्म भी नजर आ रहा है, राइट। क्यों? क्योंकि वो कह रहे हैं कि वेद, वे, वेद और उपनिषदों में जो बातें लिखी हैं उनकी लॉजिकल, अ, जो है वो आपको, अ, क्या बोलते हैं, व्याख्याएं क्रिएट करनी है अपने हिसाब से, राइट। लेकिन वो रिफॉर्म भी लाना चाहते हैं कि ऑलरेडी जो चली आ रही है प्रैक्टिसेस है उनको ठीक करो। Same goes for Arya Samaj. Arya Samaj भी क्या कहता है कि हिंदू समाज को रिफॉर्म करना है बाय रिवाइविंग द वैदिक प्रैक्टिसेस, समझ रहे हैं, रिफॉर्म करना है। सो ये रिफॉर्मिज्म एंड रिवाइवलिज्म में बहुत फाइन लाइन है, आपको समझना बहुत जरूरी है, मेंस के लिए बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है ये, right. His message attracted the Indian masses and took deep roots in regions of Punjab, Haryana, Uttar Pradesh, Bihar and Rajasthan. तो जो हिंदी भाषी राज्य हैं वहां पर इनकी पकड़ जो है वो मजबूत हुई, क्योंकि स्वामी दयानंद सरस्वती ने संस्कृत, शुरुआत में संस्कृत में उन्होंने जो है वो अपनी मतलब मैसेजेस देने शुरू किए, लेकिन धीरे-धीरे ही स्विच टू हिंदी। तो जो हिंदी भाषी राज्य थे वहां पर इनकी पकड़ जो है वो स्ट्रांग हुई। तो हिंदी भाषी राज्य कहां पर, हिंदी पंजाब से शुरू हो जाएं, ठीक है, पंजाब के बाद हरियाणा, उत्तर प्रदेश, बिहार, राजस्थान। वैसे तो यहाँ पर मध्य प्रदेश भी होना चाहिए, लेकिन मध्य प्रदेश में उनकी हिट थोड़ी कम रही, लेकिन इन राज्यों में भी और खास तौर पे पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश में सबसे ज्यादा स्ट्रांग होल्ड रही, आज भी है आर्य समाज की, ठीक है।
Next point, Arya Samaj aim to recover the lost values of Aryanism, re-establish the original Aryan vigour and reassert itself against internal and external dangers. तो आर्य समाज क्या कहना चाह रहा था कि जो वैदिक कल्चर है उसको रिवाइव किया जाए, ठीक है, जो आर्यनिज्म है उसको रिवाइव किया जाए। तो एक सेंस ऑफ, एक सेंस ऑफ प्राइड लाने की भी कोशिश की गई कि हमें अपने जो पुराने कल्चर है, क्योंकि मैंने आपको बताया ना कि नाइनटीन सेंचुरी में जो इंटेलिजेंशिया डेवलप हुआ उनके अंदर एक बहुत, मतलब एक बहुत डीप सेंस डेवलप हुई कि अंग्रेज किस तरह हमारे कल्चर को डिग्रेड करते जा रहे हैं, ठीक है। जो अंग्रेज हैं, जो ब्रिटिशर्स हैं, वो इस पॉइंट पर स्ट्रेस डालते जा रहे हैं कि इंडियन कस्टमरीज या इंडियन जो सोसाइटी या सिविलाइजेशन है वो बहुत ज़्यादा पिछड़ी हुई है, राइट। और दूसरा एक इंटेलिजेंशिया डेवलप हो रहा था नेशनलिस्ट, वो कह रहे थे कि नहीं हमारा गोल्डन एज रहा है, गोल्डन पीरियड रहा है। तो उसी में ही आप आर्य समाज को भी रख सकते हैं कि वो कहने की कोशिश कर रहे हैं कि एक, एक आर्यन पीरियड था, एक वैदिक पीरियड था जो कि बहुत, मतलब बहुत ज़्यादा नोबल था वो, राइट। तो उसको ग्लोरीफाई किया गया और कोशिश किया गया कि उस आयरन, उस आर्यन वाइगर को रीअसर्ट किया जा सके, right. It represented a reaction against the invasion of Western ideas and Christianity in Indian society. So अगर वो रिवाइव करना चाहते हैं वैदिक कल्चर, बदले में वो विरोध कर रहे हैं बाकी सभी चेंजेस का। तो अगर वो ऋग्वैदिक टाइम्स में बात ले जा रहे हैं, सो that means उसके बाद के आए हुए सभी जो नेक्स्ट जो बदलाव जो आए हैं, यानी कि ऋग्वैदिक पीरियड के बाद बुद्धिज्म आया, यानी कि हेटेरोडॉक्स सेक्ट आए, नॉट बुद्धिज्म, हेटेरोडॉक्स सेक्ट हुआ है। फिर उसके बाद ब्राह्मणिज्म डेवलप हुआ है, है ना, ऋग्वेद के बाद डेवलप हुआ है ब्राह्मणिज्म। या देखिए वैसे तो आर्य समाज ने सनातन धर्म को प्रमोट किया, लेकिन उन्होंने ब्राह्मणिकल जो कल्चर है उनको, समझ रहे हैं, वैदिक ब्राह्मणिज्म को प्रमोट किया उन्होंने, लेकिन जो गुप्त पीरियड के दौरान जो ब्राह्मणिकल कल्चर्स या ट्रेडिशंस डेवलप हुए हैं उनको भी कंडेम किया। आगे समझाता हूं कैसे, ठीक है। फिर उसके अलावा इस्लाम को उन्होंने कंडेम किया, इस्लाम के बाद क्रिश्चियनिटी आई, तो इन सबको उन्होंने कहा कि हटाओ, ठीक है, वेदों की ओर लौटो। वेद क्या बोलते हैं, वेद, वेद, अ, चार तो वेद हो गए और फिर उसके बाद उपनिषद। इन वेद और उपनिषदों की जो पूरी कहानी है या वेद और उपनिषदों के अंदर दिए गए जो मैसेजेस हैं उसी के आधार पर हमारी सोसाइटी बेस होनी चाहिए, राइट। जो ब्राह्मणिकल प्रैक्टिसेस शुरू हुई हैं, यानी कि एक ब्राह्मण के बगैर जो है वो राइट और रिचुअल नहीं होगा, बहुत सारी इस तरह की प्रैक्टिसेस जो गुप्त पीरियड में, अ, पोस्ट मौर्य से शुरू हुई और गुप्त पीरियड, पीरियड में जो है वो हाइट्स तक गई, उन सबको कंडेम किया आर्य समाज ने, ठीक है। Inwardly therefore it resembled a Hindu revival. Point यहां पर यह है कि ये हिंदू रिवाइवल और खासतौर पे वैदिक लाइंस पर हिंदू रिवाइवल चाहते थे, और उसके बाद उसके अलावा बाकी सभी जो धर्म है, जो प्रैक्टिसेस है, उनको कंडेम कर रहे थे और कह रहे थे कि आप लोग वापस वेदों की तरफ आ जाओ। यानी कि जो भारतीय क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट कर दिए गए, जो भारतीय इस्लाम में कन्वर्ट कर दिए गए, जो भारतीय अन्य हेटेरोडॉक्स सेक्ट से जुड़े हुए हैं, ठीक है, इन सबको मौका दिया गया कि वो वापस जो है वो वैदिक कल्चर में लौटें और प्रॉपर हिंदू बने। तो शुद्धि मूवमेंट हमें देखने को मिलता है, right. It launched a frontal attack on various evil practices. अब देखिए जो ब्राह्मणिकल प्रैक्टिसेस मैं कह रहा हूं ना, जैसे कि आइडोलेट्री, मूर्ति पूजा, ऋग्वेद में मूर्ति पूजन के बारे में जानकारी नहीं है। उसके अलावा पोलिथिज्म, ठीक है, बहुएश्वरावाद। देखिए ऋग्वेद में कई देवताओं का जिक्र किया गया है, लेकिन ऋग्वेद हमेशा एक पॉइंट बोलता है कि जो परम शक्ति है वो एक ही है, ठीक है, यानी कि एक मोनोथिस्टिक अप्रोच आपको ऋग्वेद में नजर आएगी, जिसको ओम, ओम कहा उन्होंने, ओम से रिप्रेजेंट किया किसने, ब्रह्म, वेद समाज, सॉरी आर्य समाज, right. Belief in magic, charms, animal sacrifice, feeding the dead through shraddha. तो फीडिंग द डेड थ्रू श्राद्ध, जो बलि दी जाती है जानवरों की, जो मैजिक और चार्म, जो समझ रहे हैं, जो तांत्रिक विद्याएं हैं, इन सबको कंडेम किया उन्होंने। It favoured the doctrine of karma. Karma की जो डॉक्ट्रिन है, कर्मा की जो थ्योरी है, जैसा करोगे वैसा पाओगे, उसको फेवर किया। And rejected the idea of destiny. बहुत इंपॉर्टेंट डायरेक्ट पॉइंट्स बनते हैं, ये डायरेक्ट सवाल बनते हैं कि क्या आर्य समाज कर्मा को फेवर करता था या डेस्टिनी को फेवर करता था, तो आर्य समाज कर्म को फेवर करता था। तो डेस्टिनी वाला जो पॉइंट है लेटर वैदिक और उसके बाद डेवलप हुआ है, ठीक है। ऋग्वेद में या जो वैदिक ट्रेडिशंस हैं उसमें कर्म पर, जैसा आप, जैसा आपका कर्म होगा वैसा ही आपको फल मिलेगा। डेस्टिनी क्या बोलता है कि ये प्री फिक्स्ड है, आप कुछ भी कर्म करते रहो, जैसा होना है वैसा तो होकर ही रहेगा, दैट इज डेस्टिनी। लेकिन कर्म थ्योरी क्या बोलती है कि जैसा आप करोगे वैसा भोगोगे, कुछ फिक्स नहीं है, अगर आप अच्छा करोगे तो अच्छा भोगोगे, right. It condemned the caste system. Next चीज, कास्ट सिस्टम पर हमला किया। The dominant position of Brahmins in society, Brahmins की और खास तौर पे ईस्ट में जो ब्राह्मिन्स की बहुत डोमिनेंट पोजीशन थी, ईस्ट तक तो असर पहुंच नहीं सका वैसे आर्य समाज का, लेकिन नॉर्थ वाले एरिया में भी ब्राह्मिन्स की जो डोमिनेंट सिचुएशन है उस पर उन्होंने अटैक किया। क्योंकि ब्राह्मिन्स, देखिएगा एक ना बहुत इंपॉर्टेंट पैटर्न आपको मैं समझाता हूं, नाइनटीन सेंचुरी का जितना भी इंटेलिजेंशिया है, मैक्सिमम इंटेलिजेंशिया आपको ब्राह्मण फैमिली से नजर आते हुए निकलते हुए नजर आएंगे। ट्वेंटियथ सेंचुरी का इंटेलिजेंशिया आपको ब्राह्मण सेंचुरी में, सॉरी, ट्वेंटियथ सेंचुरी के इंटेलिजेंशिया आपको ब्राह्मण फैमिली से ज्यादा निकलते हुए नजर आएंगे, ठीक है। ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी आज भी कहीं ना कहीं ये पॉइंट मेरा खुद का ओपिनियन नहीं है, लेकिन मैंने कहीं ना कहीं ये ओपिनियन पढ़ा है कि आज भी जो बड़ी पावर्स हैं, जो एलीट शक्तियां हैं, वो भी कुछ चुनिंदा फैमिलीज के हाथ में या चुनिंदा जो है वो अपर क्लास ब्राह्मण्स उनके हाथ में ज्यादा है। तो ऐसा क्यों है, राइट?
इसको बदलने की कोशिश की गई, इसी इसी पॉइंट को बदलने की कोशिश की गई ब्रह्म समाज द्वारा भी, इसी पॉइंट को बदलने की कोशिश की गई आर्य समाज द्वारा भी, कि ये जो अपर क्लास हिंदूज हैं इन्होंने मलाई जो है वो अपने हाथ में रखी हुई है, राइट, क्रीम इनके हाथ में है। आप देखेंगे जितने भी नाइनटीन सेंचुरी के बड़े राजा राम मोहन रॉय को ले लीजिए, केशव चंद्र सेन को, पूरी की पूरी टैगोर फैमिली को, ये सब अपर क्लास ब्राह्मण्स हैं, ठीक है। आप महाराष्ट्र में आएंगे तो महाराष्ट्र में भी जो बड़ी पुरानी पेशवा जो मराठा फैमिलीज थी उनमें से निकलती हुए जो उनके डिसेंडेंट जो ब्राह्मण्स हैं वही आगे मतलब इंटेलिजेंशिया के रूप में डोमिनेट करते हुए नजर आएंगे आपको नाइनटीन सेंचुरी और इवन इनफैक्ट ट्वेंटी सेंचुरी में भी, ठीक है। लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि अन्य वर्ण या जातियों में से इंटेलिजेंशिया नहीं निकल कर आया, लेकिन डोमिनेट कौन कर रहा है, मैं इसकी बात कह रहा हूं। तो ऐसा क्यों है, ठीक है। इसका विरोध जो है वो ब्रह्म समाज ने भी किया, आर्य समाज ने भी किया, एम जी रानाडे साहब ने भी किया, ज्योतिराव फूले साहब ने भी किया, बी आर अंबेडकर तो कहते रहे जीवन भर कि हायर एलीट जो एलीट्स हैं, जो अपर क्ला अपर हिंदू क्या बोलते हैं, अपर क्लास के जो हिंदूज हैं या जो ब्राह्मण फैमिलियां हैं, ठीक है, जिनका स्टेटस बहुत रिच है, जो अपर स्टेटस के हैं, उन्होंने जो है वो सारी इंपॉर्टेंट पोस्ट अपने हाथ में ले रखी है, ठीक है। तो बाकियों को मौका कैसे मिलेगा? तो खैर इस पॉइंट पर आगे हम डिस्कस करेंगे, मेंस में जाएंगे या लाइव क्लासेस में आएंगे तो वहां चर्चा करेंगे हम। तो अगर आपको इस तरह की, अगर आप मेरे पॉइंट से, मेरे ओपिनियन से अगर आप नहीं रखते हैं इत्तेफाक, तो मेक श्योर कि आप नाइनटीन्थ और ट्वेंटियथ सेंचुरी के जितने भी आ, मतलब इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटीज रही हैं उनका एक बार बैकग्राउंड जरूर चेक करके देखिएगा। मेजॉरिटी मेजॉरिटी जो लोग हैं जो कामयाबी तक पहुंचे वो आपको एक स्पेसिफिक सेक्ट ऑफ सोसाइटी में से निकलते हुए नजर, है ना, सोसाइटी के एक, भारत की सोसाइटी के एक बहुत स्पेसिफिक, बहुत छोटे से जो है वो एक ग्रुप में से निकलते हुए आपको नजर आएंगे, ठीक है। And rejected the claim of priests to act as intermediaries between man and God. Arya Samaj ने क्या कहा कि जो प्रीस्ट है ना, जैसा कि ब्रह्म समाज ने कहा था कि वेद खुद पढ़ो और सेल्फ इंटरप्रिटेशन क्रिएट करो, वैसा ही आर्य समाज ने कहा कि वेदों को पढ़ना और वैदिक प्रैक्टिसेस को फॉलो करने के लिए किसी ब्राह्मण की आवश्यकता नहीं है, राइट। तो जो ब्राह्मण या जो प्रीस्टली क्लास है, ब्राह्मण ना कहकर अगर मैं प्रीस्टली क्लास कहूं तो ज्यादा बेटर रहेगा। जो प्रीस्टली क्लास है जो कि मैन को गॉड से कनेक्ट करने का काम करती थी, कर रही है आज भी, राइट, तो उसको कंडेम करा, उसको कहा कि मैन से गॉड जो है वो डायरेक्ट कनेक्शन है, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देखिएगा, Arya Samaj supported women rights and equality. Next चीज वुमेन को लेकर क्या पॉइंट रहा आर्य समाज का, तो वुमेन राइट्स के लिए, women education, widow remarriage, so ये सारे जो लिबरल आइडियाज हैं इन सबको सपोर्ट करते हुए नजर आते हैं Arya Samaj. It argued for the rights of women and Shudras to study Vedas and condemned child marriage. बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट।
शूद्र वर्ण और वुमन जिनको अलाउ नहीं किया गया था वेद पढ़ना दो ढाई हजार सालों से, उनको अलाउ किया गया कि ये भी वेद पढ़े। जैसे ब्रह्म समाज कहते हैं ना कि सभी वेद पढ़े, लेकिन देवेंद्र नाथ टैगोर आपको फिर भी थोड़े से ऑर्थोडॉक्स नजर आते हैं। केशव चंद्र सेन जो हैं वो इंटर कास्ट मैरिजेस और मतलब कास्ट बैरियर्स को तोड़ते हुए नजर आते हैं, लेकिन देवेंद्र नाथ टैगोर जो है वो थोड़े आपको पीछे नजर आएंगे। लेकिन आर्य समाज फिर उससे आगे है, समझ रहे हैं, धीरे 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 डेवलप हो रहा है ना। आर्य समाज 1870s, 1860s और 1870s में डेवलप हुआ, ठीक है। तो इसी समय, इसी समय आपको जो है वो केशव चंद्र सेन भी एक्टिव नजर आएंगे, राइट। सो 1850s या उससे पहले का जो इंटेलिजेंशिया ये मानता था कि कास्ट बैरियर्स को इतने अब्रप्टली नहीं तोड़ना चाहिए, राइट, लेकिन 1860s और 70s तक ये आइडियाज बहुत स्ट्रांग हो गए कि कास्ट बैरियर्स को तोड़ दिया जाए। तो जब आर्य समाज सीन में आता है तो आर्य समाज कास्ट बैरियर्स को तोड़ना जो है वो एक बहुत वैलिड पॉइंट मानता है। देवेंद्र नाथ इसके खिलाफ थे, खिलाफ नहीं, मतलब एज सच खिलाफ नहीं थे, लेकिन वो बहुत जल्दी इतना बदलाव नहीं चाहते थे। क्यों? क्योंकि जैसे मैंने आपको बताया ना, उनकी सिचुएशन आपको समझनी पड़ेगी। वो एक अपर क्लास, एक बहुत टैगोर फैमिली है, बहुत प्रोमिनेंट ब्राह्मण फैमिली, राइट। तो उनको अगर बदलाव लाना है अपनी ब्राह्मण कम्युनिटी में तो वो अचानक से बहुत सारे बदलाव नहीं ला सकते, धीरे धीरे बदलाव लाना पड़ेगा। लेकिन केशव चंद्र सेन नहीं मान रहे उनकी बात, राइट। फिर उसके बाद आर्य समाज नॉर्थ इंडिया में नहीं मान रहा उनकी बात। खैर, it held that the minimum age for marriage, अब नेक्स्ट चीज minimum age for marriage, child marriage के लिए क्या बोला उन्होंने, for girls and boys should be 16 and 25, ठीक है, लड़कियां 16 और लड़कों के लिए 25, वैसे 21 और 25 होना चाहिए, that is rather better. Next point देखिएगा, इट वाज अगेंस्ट पॉलीगैमी। अच्छा, पॉलीगैमी पर क्या स्टैंड है, तो अगेंस्ट है। अब पॉलीगैमी लोगों का पेशा था, धंधा बन गया था, कमाई का स्रोत था दहेज पर। मैंने बोला ना, एक ब्राह्मण फैमिली, एक ब्राह्मण शख्स की 200 बीवियां, तो 200 बीवियां तो एक्सट्रीम केसेस हैं, लेकिन 15, 20, 30 बीवियां होना, 30 पार्टनर्स होना जो है वो कैजुअल चीज थी, राइट। अपर क्लास, खासतौर पे ब्राह्मण फैमिली में, खासतौर पे बंगाल वाले रीजन में, ठीक है, लोग जो है वो दहेज पर जी रहे थे। तो पॉलीगैमी एक बहुत बुरी प्रैक्टिस थी। फिर अगर मान लीजिए कोई वृद्ध व्यक्ति है, है ना, जो कोई 80 साल का व्यक्ति है, उसकी कोई 10 साल की नव विवाह, मतलब नई ब्राइड है उसकी 10 साल की, और ये मर गया, तो अब इस 10 साल की लड़की को या तो जीवन भर विधवा का जीवन जीना पड़ेगा या तो फिर उसको सती होना पड़ेगा, ठीक है। तो पॉलीगैमी और उसके साथ यानी कि पेट, अभी देखिए अभी तक खुलकर पेट्रियार्की के खिलाफ नहीं बोला गया है, समझ रहे हैं, जड़ है पेट्रियार्की।
और पेट्रियार्की तक आगे पहुंचेंगी फीमेल। मैंने, आप मुझे तुरंत कमेंट में मेंशन कीजिए, मैंने स्पेशल, अगर जो बच्चे Special क्लासेस लगाते हैं मेरी, वो लोग जानते होंगे इस पॉइंट को कि वो कौन सी फीमेल एक्टिविस्ट थी जिन्होंने पहली बार पेट्रियार्की को एज अ बड़ा कंसर्न जो है वो मतलब एक बड़ा, अ, सोशल रिफॉर्म के लिए, रिफॉर्म की तरह एक पॉइंट बनाकर उठाया था पहली बार। अ, एक फीमेल जो है वो, अ, एक्टिविस्ट रही हैं, सोशल रिफॉर्मर रही हैं, ठीक है। नाइनटीन्थ सेंचुरी या later part of nineteen century, eighteen eighties वाला जो डेकेड है उसमें उन्होंने शुरू किया था। तो मेक श्योर कि आप मुझे कमेंट में मेंशन करें उस व्यक्ति का नाम, right. And support widow remarriage obviously. The Samaj initiated the Shuddhi movement, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट। समाज ने शुद्धि मूवमेंट शुरू किया और इस शुद्धि मूवमेंट की वजह से ही बड़े जो है वो टकराहट शुरू हुई, ठीक है। एक साइड अहमदिया, एक साइड लेखराज। लेखराज जो है वो आर्य समाज के मतलब एक बहुत प्रोमिनेंट लीडर थे पंजाब वाले रीजन में, और बहुत बढ़ चढ़कर वो कन्वर्जन्स, रिकन्वर्जन्स करवा रहे थे। यानी ऐसे भारतीय जिनको इस्लाम में कन्वर्ट किया गया ओवर द पीरियड, चाहे दिल्ली सुल्ताना द्वारा चाहे मुस्लिम मुगल्स द्वारा, वो वापस जो है वो हिंदू सोसाइटीज में लौट सकें। वैसे ऐसी ये प्रावधान जो है वो जो ब्राह्मणिकल ट्रेडिशंस चल रही थी उसमें नहीं था। यानी एक बार अगर आपका धर्म भ्रष्ट हो गया तो वापस आपका धर्म जो है वो नहीं री एस्टेब्लिश हो सकता, ठीक है। सो जो बड़े-बड़े मठ हैं, जैसे कि बद्रीनाथ का जो मठ है, उन्होंने कंप्लेंट करी शुद्धि मूवमेंट के खिलाफ कि ये हिंदुइज्म के खिलाफ है, ऐसा कैसे हो रहा है, ऐसा कैसे कर रहा है आर्य समाज। लेकिन आर्य समाज ने शुद्धि मूवमेंट करवाया। क्यों? क्योंकि ये बहुत स्टिफ कानून थे कि जिसका एक बार धर्म भ्रष्ट हो गया तो वो फिर मान लीजिए कोई, अ, क्या बोलते हैं, कोई ब्राह्मण वर्ण में है और अगर उसने कुछ ऐसा काम किया जैसे समंदर पार किया या किसी, अ, मान लीजिए सपोजिड अछूत के घर उसने पानी पी लिया या छू लिया अछूत को, तो उसका धर्म भ्रष्ट हो गया। अब वो भी शूद्र है, अब वो शूद्र से वापस ब्राह्मण में नहीं आ सकता, राइट, ठीक है। लेकिन इसके लिए भी एक यज्ञ है, उस यज्ञ का नाम आप मुझे कमेंट में बताएँगे, किस शासक ने वो यज्ञ करवाया था। अर्ली मेडिवल हिस्ट्री का वो पॉइंट है, याद, याद करिए, मैंने आपको बताया था शासक ने वो यज्ञ कराया था और खुद को क्षत्रिय का स्टेटस उसने दिलवाया था, राइट। सो मेक श्योर कि आप मेंशन करें उस शासक का नाम और उस यज्ञ का नाम भी क्या है, कमेंट में जरूर मेंशन करें, राइट। तो शुद्धि मूवमेंट के खिलाफ जो है वो बहुत झगड़ा हुआ। तो ये अहमदिया वर्सेस लेखराज क्या, क्या फंड है, ये मेंस वाले लेवल पर ले जाऊँगा तो वहाँ पर समझाऊँगा, राइट। तो पंजाब वाले एरिया में, अहमदिया पंजाब वाले एरिया में, नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर वाले रीजन में एक्टिव था। तो पंजाब में जो रिकन्वर्जन्स करवाई जा रही थी उसके खिलाफ अहमदियों के साथ जो है वो कॉन्फ्लिक्ट उठ खड़ा हुआ।
उसके अलावा हरियाणा दिल्ली वाले एरिया में, आगरा वाले एरिया में, मतलब पूरे यूनाइटेड प्रोविंस में अवध और आगरा दोनों, राइट। तो कन्वर्जेंस, रिकन्वर्जेंस कराए गए, जिससे दोनों मुस्लिम, मुस्लिम जो उलेमा हैं वो भी नाराज थे और जो हिंदू मठ हैं, है ना, जो अखाड़े हैं, वो भी नाराज थे कि ऐसा हिंदुइज्म जो, जो ट्रेडिशनल ब्राह्मणिकल ट्रेडिशंस जो चले आ रहे हैं पोस्ट मौर्य और गुप्ता पीरियड से जो डेवलप हुए, वो अलाउ नहीं करते ऐसा, राइट। रिकन्वर्जन्स अलाउ नहीं करते या धर्म का मतलब वापस जो है वो वर्ण व्यवस्था, मतलब शुद्धिकरण को अलाउ नहीं करते basically, by which the non Hindus could be converted to Hinduism. तो ये काफी कंट्रोवर्शियल पॉइंट है शुद्धि मूवमेंट, ठीक है। देखते हैं आर्य समाज के टेन प्रिंसिपल्स क्या हैं, बहुत ज्यादा important point. God is the primary cause of, अब ये जो आर्य समाज के टेन प्रिंसिपल्स है ना, इन पर सवाल बनते हैं, ठीक है। इन टेन प्रिंसिपल्स को बहुत ध्यान से समझिएगा, इन पर सवाल जो है वो बनेंगे। अब सबसे पहला point, primary cause of true knowledge क्या है? ट्रू नॉलेज का प्राइमरी कॉज क्या है? ऋग्वेद है, ठीक है, या क्या कोई और लिटरेरी सोर्स है? तो नहीं, आर्य समाज के प्रिंसिपल्स के हिसाब से ट्रू नॉलेज का प्राइमरी कॉज गॉड है, ठीक है, ऋग्वेद नहीं है, गॉड है। ध्यान रखिएगा, ये सवाल बनता है ऐसे ही। सेकंड पॉइंट, गॉड क्या है? गॉड की डेफिनेशन क्या बोली है? तो गॉड जो है वो एब्सोल्यूट है, ऑलमाइटी है, इन्फिनिट है, बिगिनिंग है, बिगिनिंगलेस है, ऑमनिसेंट है, ऑमनीपोटेंट है, ऑमनीप्रेजेंट है, इटर्नल है, creator of universe alone is worthy of worship. तो गॉड के लिए क्या डेफिनेशन दी कि वही सृष्टि का रचयिता है, उसी ने ही सृष्टि बनाई है, वो सृष्टि के कण कण में बसता है, राइट, यानी कि हर व्यक्ति में भी गॉड है, जीवित निर्जीव हर चीज में गॉड मौजूद है, राइट। तो इस पूरे यूनिवर्स के एक एक पार्टिकल में गॉड है और उन्हीं पार्टिकल से ये जो पूरा यूनिवर्स जो है वो बना है, राइट। सो ओमनी प्रेजेंट का मतलब ओमनी पोटेंट यानी वो सब कुछ कर सकता है, ओमनी प्रेजेंट यानी हर जगह प्रेजेंट है, उसकी शुरुआत नहीं है, ठीक है, एब्सोल्यूट है वो पूरा, समझ रहे हैं, संपूर्ण है। तो ये डेफिनेशन दी गॉड की, बेसिकली ब्रह्मा है वो, right. The Vedas are book of true knowledge. अब देखिए, primary cause of true knowledge, true knowledge जो है वो निकल कर आई गॉड से और इकट्ठा कहां हुई? वेदों में, ठीक है। तो कारण क्या है? गॉड, और कहां पर संचित है वो, कहां पर इकट्ठा है? वेदों में। बहुत important point. All should be ready to accept truth and renounce untruth. और इनफैलिबिलिटी का एक बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। क्या ब्रह्म समाज क्या ब्रह्मो समाज वेदों को इनफैलेबल मानता था? तो नहीं, ब्रह्म समाज कहता था कि वेदों में भी अगर कोई ऐसी बात लिखी है जो आपको लगता है कि आपका लॉजिक, आपकी, आपका रीजन या आपकी जो एथिक्स हैं वो अलाउ नहीं करते उसे, तो उसको मत मानो। लेकिन आर्य समाज क्या कहता है कि वेदों में जो बात लिखी है वो एब्सोल्यूट ट्रुथ है, वेदों में जो लिखा है वो इनफैलेबल है, उसको बदला नहीं जा सकता, उसको चैलेंज नहीं किया जा सकता, right. Next point, all act should be performed in conformity with dharma. अब मैंने आपको ऋग्वेद में धर्म की फिलॉसफी समझाई थी, ठीक है, तो सबको अपना धर्म फॉलो करना चाहिए। यानी अगर मैं टीचर हूं तो मेरा धर्म है आपको पढ़ाना, तो मुझे पढ़ाने का धर्म जो है वो थॉरली फॉलो करना चाहिए। अगर आप स्टूडेंट है तो आपका धर्म है पढ़ना, अगर आप पुलिस है तो आपका धर्म है प्रोटेक्शन देना, अगर आप, अ, एडमिनिस्ट्रेटर है तो आपका धर्म है पॉलिसी मेकिंग, एग्जीक्यूशन का काम करना अच्छे से, राइट। तो जिस भी कैपेसिटी में आप हैं, जो भी आपका प्रोफेशन है, जो भी आपका धर्म है, उसको थॉरली फॉलो करना है, ठीक है। The primary aim of Arya Samaj is to promote the welfare of whole world and physical, whole world and physical, spiritual and social progress of all human beings. Next चीज, आर्य समाज की रेंज क्या है? तो आर्य समाज की रेंज ग्लोबल है, रीजनल नहीं है। आर्य समाज कहता है कि इस पूरी धरती के हर एक वासी का भला करना है, ठीक है। तो that means बहुत सेक्युलर अप्रोच है, क्योंकि इस पूरे धर्म में, पूरी धरती पर हर धर्म के लोग होंगे तो सबकी हेल्प करनी है, right. All should be treated with love and justice. Love और जस्टिस सबको मिलना चाहिए। Ignorance must be dispelled and the knowledge should be promoted. Ignorance यानी कि आपको जो है वो नाइव नहीं होना, मतलब इग्नोर नहीं करना मेन कॉन्सेप्ट्स को या ट्रू नॉलेज को, खास तौर पर वेदों में बोली गई ट्रू नॉलेज को आपको इग्नोर नहीं करना है, ठीक है। आप में से जो स्टूडेंट्स डीएवी स्कूल्स में पढ़े होंगे वो इन टेन वाउज को अच्छे से, इन टेन प्रिंसिपल्स को अच्छे से जानते होंगे, right. No one should be contented with his own welfare alone, but everyone should regard his or her prosperity in the common welfare of all. बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट इस पे सवाल बनता है, ठीक है। आर्य समाज की फिलॉसफी क्या है? शेख अपना अपना देख, ठीक है। पॉइंट ये है कि क्या आपका खुद का वेलफेयर, अगर आप अपना वेलफेयर कर रहे हैं, क्या वही आपके जीवन का मतलब एकमात्र सच्चाई है, एकमात्र काम है, या आपका एक्ट ऐसा होना चाहिए, ठीक है, आपकी, आपका जो लिया गया कदम है वो ऐसा होना चाहिए कि वो ओवरऑल सबका फायदा करे। तो मैंने ना वर्ल्ड हिस्ट्री में कहीं ना कहीं इसके लिए टर्म्स दी हैं, मुझे बताइए क्या कहा जाता है इन, इस फिलॉसफी को, राइट, और किसने दी है ये, ये फिलॉसफी। मैंने आपको समझाया था कि आपको ऐसी डीड करनी है, आपको ऐसा जो भी आप स्टेप उठाएँ वो ऐसा स्टेप हो ताकि उससे सबको फायदा हो, right, common welfare of all, ना कि आप जो स्टेप लें वो केवल आपके वेलफेयर के लिए हो। तो यही सेम पॉइंट जो है वो आर्य समाज भी कह रहा है। आप मुझे बताएँगे, मैंने वर्ल्ड हिस्ट्री में बताया था किस पॉलिटिकल फिलोसोफर ने ये फंडे दिए हैं, है ना। और लास्ट पॉइंट है, one should subordinate oneself for the common welfare of the society while one is free to act for own one's own welfare. लेकिन एक और एक्स्ट्रा पॉइंट ऐड कर दिया कि मैक्सिमम काम जो है वो कॉमन वेलफेयर के, के लिए होने चाहिए, लेकिन अपना वेलफेयर करने के लिए भी आपको खुली छूट दी है। ऐसा नहीं है कि आपको अपना पूरा जीवन डिवोट ही करना है, आप अपना वेलफेयर भी करिए, right. This movement was responsible for creating communal tensions. अब आर्य समाज की वजह से हुआ क्या? अब मैंने बोला ना शुद्धि मूवमेंट, और शुद्धि मूवमेंट को लेकर कुछ समाजी जो हैं वो बहुत ज्यादा फनेटिक हो गए, राइट। उन्होंने बढ़ चढ़कर रिकन्वर्जन्स करवाए, जिससे दोनों मुस्लिम जो वर्ग है वो तो, अ, मतलब परेशान हुआ ही, लेकिन जो ब्राह्मणिकल जो वर्ग है वो भी परेशान हो रहा है, क्योंकि धीरे-धीरे जो है वो पुरानी ब्राह्मणिकल प्रैक्टिसेस जो चली आ रही है उसके खिलाफ बोल रहे हैं ये, right. This movement was responsible for creating communal tensions. Hindu और मुस्लिम में टेंशंस खड़ा हुई पंजाब में, महाराष्ट्र वाले रीजन में, उत्तर प्रदेश वाले रीजन में, दिल्ली के आसपास, right, in the regions of United Province and Bihar, and it is remembered as a controversial legacy of Arya Samaj. और आगे आने वाले कई समय तक मेंस में और ऑप्शनल लेवल पर ले जाऊँगा तो वहाँ पर डिस्कस करेंगे हम कंट्रोवर्सीज को। खास तौर पे मैंने बोला ना अहमदिया और लेखराज के बीच में जो कंट्रोवर्सी चल रही थी, right. However, the Samaj based its social program on authority of Vedas and Vedas conditioned by rationalism and utilitarianism. जितनी यूटिलिटी है और जितना रैशनैलिटी अलाउ करती है, राइट। वैसे तो इनफैलेबल कहा उन्होंने वेदों को, पॉइंट ये है कि उन्होंने कहा वेद, वेद जो है वो इनफैलेबल है, अनचैलेंज्ड है, ठीक है। The DAV institution spread over the length and breadth of the country. Next चीज आर्य समाज से क्या निकल कर आती है, डीएवीज। तो आप मुझे तुरंत कमेंट में बताएँगे कि किन, किस आर्य समाजी ने डीएवीज एस्टेब्लिश करना सबसे पहले शुरू किया। ये मैंने Special Classes में कहीं ना कहीं मेंशन किया है, मेक श्योर कि आप इस पॉइंट का जवाब दें, ठीक है। So this was Arya Samaj. Arya Samaj से रिलेटेड ये हमारे कॉन्सेप्ट्स थे, ठीक है।
प्री के लिए जो इंपॉर्टेंट है उसके अलावा जो फैक्ट्स हैं वो मैंने Special Classes में आर्य समाज से रिलेटेड पूछ लिए हैं, राइट। नेक्स्ट बात करते हैं रामकृष्ण मूवमेंट। अब आर्य समाज तो कहां पर एक्टिव है? नॉर्थ इंडिया में, पंजाब, हरियाणा, दिल्ली, आगरा, अवध, राजस्थान, बिहार तक रख लो, ठीक है। लेकिन बंगाल वाले रीजन में एक और मूवमेंट एक्टिव है, that was Ram Krishna movement, ठीक है। The teachings and ideas of Ramakrishna Paramahansa was the main inspiration behind the socio religious movement. So Ramakrishna Paramahansa साहब बंगाल वाले रीजन में पैदा होते हैं, ठीक है। बहुत छोटी सी उम्र से ही उन्हें इस तरह की स्पिरिचुअल एक्सटेसीज की अनुभूति होना शुरू हो गई थी। बहुत छोटी सी उम्र में ही उनको जो है वो ऐसे एक्सपीरियंसेस होने शुरू हो गए थे जिनसे ये पता चला उन्हें कि मेरी थोड़ी सी जो झुकाव है वो स्पिरिचुअलिज्म की तरफ है, राइट। फिर उन्होंने ब्राह्मणिकल जो स्टडीज है उनको फॉलो किया और दक्षिणेश्वर काली मंदिर जो है वो उसके प्रीस्ट के रूप में अपने आप को एस्टेब्लिश किया। मतलब पहले प्रीस्ट से नीचे थे थोड़ा, फिर धीरे धीरे जो है वो प्रीस्ट के लेवल तक पहुंच गए जब प्रीस्ट की मृत्यु हो गई तो, ठीक है। वहां से उन्होंने प्रवचन अपने देने शुरू किए, ठीक है। He had faith in all religions. और प्रवचन क्या था उनके कि सभी रिलीजन सही है। उनका प्रवचन बिल्कुल बेसिक था कि चाहे वो क्रिश्चियनिटी हो, चाहे वो इस्लाम हो, चाहे वो हिंदुइज्म हो, सभी जो है वो एक ही रास्ते पर चल रहे, एक ही मंजिल पर पहुंचना चाहते हैं, लेकिन रास्ते थोड़े अलग-अलग हैं सबके, right. And performed religious exercises in accordance with Hinduism, Islam and Christianity. तीनों के लेट, तीनों के रिलेशन में उन्होंने जो है वो प्रैक्टिसेस शुरू करी। दक्षिणेश्वरा जो है वो उनका स्ट्रॉन्ग होल्ड था, मतलब वहां से शुरू हुई उनकी कहानी है पूरी, right. All the different religious views are different ways leading to same goal was the message of Ramakrishna. मैंने बोला ना, हिंदुइज्म हो, क्रिश्चियनिटी हो, इस्लाम हो, अलग-अलग रास्ते से चल रहे हैं, लेकिन एक ही गोल है सबका, ठीक है। He believed that service to mankind is service to God, as man is the embodiment of God. Next belief क्या है? मनुष्य की सर्विस करो, वही गॉड की सर्विस है। अब जैसे आर्य समाज भी तो यही बोल रहा है कि कण कण में गॉड है, राइट। तो कण कण तो नहीं कह रहे, रामकृष्ण कह रहे हैं कि हर मनुष्य में गॉड है। तो अगर आप हर किसी भी व्यक्ति की मदद अगर आप कर रहे हैं तो बेसिकली आप गॉड की तरफ और बढ़ रहे हैं आगे, राइट। बहुत important point. Two main objectives of Ramakrishna movement क्या क्या रहे देखिएगा। पहला तो to foster band of monks who base their life on renunciation and practical spirituality. पहली चीज ये रामकृष्ण मूवमेंट की कि वो प्रवचन दिया करते थे और जो उनके शिष्य बनते थे उनके लिए शर्त ये रहती थी कि उनको रिनंशिएट करना है, है ना, उनको सब कुछ त्याग देना है और एक मंक, एक भिक्षु का जीवन जो है वो उन्हें अब जीना है, right. Second point, the teachers and workers among these monks would spread the universal message of Vedanta as exemplified in his life, in the life of Ramakrishna. और दूसरा पॉइंट ये है कि जो मंक्स और फिर धीरे-धीरे जो टीचर्स बनेंगे वो बेसिकली वेदों की या वेदांतों की जो जितनी भी टीचिंग्स हैं उनको फैलाने का काम करेंगे, ठीक है। तो बेसिकली सबसे पहले रिनंशिएट करना है, मंक बनना है और फिर एक्लेसियास्टिकल एक्टिविटीज करनी है, ठीक है। और मैसेज क्या देना है कि जितने भी धर्म हैं ये सभी एक ही गोल की तरफ जा रहे हैं और मैनकाइंड की सर्विस ही आपको गॉड की तरफ ले जाएगी, ठीक है। To carry on preaching philanthropic and charitable works, treating all men, women and children as manifestation of the divine, irrespective of their color, caste or creed. यही कहा ना मैंने, एक्लेसियास्टिकल यानी कि धर्म का प्रचार भी करना है, धर्म रिलीजन नहीं, जो कार्य आपको करना है। कार्य क्या करना है आपको? ऐसी फिलैंथ्रोपिक और चैरिटेबल वर्क करने हैं जिससे सभी पुरुष, महिलाएँ और बच्चों का फायदा हो, irrespective of their color, caste, creed or religion, right? Towards the first objective, Ramakrishna himself founded the Ramakrishna Math with his monastic disciples. तो सबसे पहला ऑब्जेक्टिव क्या था कि ऐसे बैंड ऑफ मंक्स बनाए जाएँ। इसके लिए उन्होंने, रामकृष्ण ने रामकृष्ण मठ जो है वो एस्टेब्लिश किया, ठीक है। उस मठ से उन्होंने अपने डिसाइपल्स इकट्ठा किए और मंक्स बने। अब दूसरा धर्म प्रचार का काम है, तो वो प्रचार का काम जो है वो इनके डिसाइपल्स में से एक बहुत प्रोमिनेंट डिसाइपल निकल कर आए, ठीक है, विवेकानंद, उन्होंने किया, ठीक। स्वामी विवेकानंद, इनका असल नाम क्या है तुरंत कमेंट में बताएँगे। देखिए इस तरह के बहुत छोटे-छोटे फैक्ट्स मैं नहीं जोड़ रहा हूं क्योंकि मुझे पता है आप लोग इस छोटे, ये जो छोटे-छोटे फैक्ट्स हैं ये बहुत सारी जगह से कवर कर लेंगे। और मैं एनसीईआरटी इसीलिए बोलता हूं। देखिए बहुत सारे बच्चे पूछते हैं कि सर क्या आपके सेशंस ही सफिशिएंट हैं, तो मैं बोलता हूं नहीं, अकेले मेरे सेशन सफिशिएंट नहीं है, ठीक है। मेरी यूट्यूब की क्लासेस, यूट्यूब पर जो मैं सेशंस ले रहा हूं, मेरी Special Classes पर आओ, वहां पर जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन और मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस करें, प्लस एनसीईआरटी कवर करो, ठीक है, बोथ ओल्ड एंड न्यू, सब स्टूडेंट्स को यही बोलता हूं मैं। और छठी से लेकर बारहवीं तक की ओल्ड मैंने Telegram Channel पर शेयर कर दी है और न्यू आपको एनसीईआरटी की वेबसाइट पर मिल जाएँगी, ठीक है। इन सबको डाउनलोड करो, यहां से आपको इस तरह के छोटे-छोटे फैक्ट मिल जाएँगे कि स्वामी विवेकानंद का असल नाम क्या है। देखिए इस तरह के छोटे-छोटे फैक्ट्स पर मैं समय बर्बाद नहीं करना चाहता क्योंकि आपको ये एनसीईआरटीज में मिल जाएँगे, ठीक है। मेरा काम है आपको कॉन्सेप्ट देना। देखिए मैं आपको बार-बार बोलता हूं, फैक्ट्स के लिए आपके पास बहुत सारे सोर्सेज हैं, बहुत सारे टीचर्स हैं, बहुत सारे यूट्यूब चैनल हैं, एनसीईआरटी किताब, एनसीईआरटी की बुक्स हैं, राइट, और भी बहुत सारी गाइड बुक्स हैं जो आपको फैक्ट्स प्रोवाइड कर देंगी। कॉन्सेप्ट आपको नहीं समझाएगा कोई, नहीं समझा पाएगा कोई। मेरा, मेरा खुद का मेन एजेंडा क्या है, आपका कॉन्सेप्ट तैयार करना।
मैं हमेशा से बोलता हूं असल गेम है कॉन्सेप्ट, फैक्ट्स जुड़ते चले जाएंगे, फैक्ट्स के लिए बहुत सारे सोर्सेज हैं, राइट। तो अगर आपको देखिए, और ये प्री के लिए, ये स्ट्रेटजी, ये स्ट्रेटजी केवल प्री के लिए है। यूट्यूब के सेशंस मेरे Special क्लासेस लगाओ और एनसीईआरटी कवर कर लो, ठीक है। तमिलनाडु बोर्ड की किताब भी नहीं बोल रहा मैं आपको, आप एनसीईआरटीज कवर करो ओल्ड एंड न्यू। आपका प्री के लिए फैक्ट कॉन्सेप्ट सारे मैं दे दूंगा, और फैक्ट आप ज्यादा से ज्यादा फैक्ट तो कवर करने की मैं क्लास में कोशिश करता ही हूं, जो छोटे मोटे फैक्ट बच जाते हैं वो आपके एनसीईआरटी से कवर हो तो बेटर रहेगा, ठीक है बच्चे। खैर आगे बढ़ते हैं। So Swami Vivekananda formed Ramakrishna Mission in 1897 after the death of Ramakrishna to fulfill the second objective of carrying out philanthropic and charitable works. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। सेकंड ऑब्जेक्टिव को पूरा करने के लिए रामकृष्ण मिशन विवेकानंद ने शुरू किया। फर्स्ट ऑब्जेक्टिव क्या था कि ऐसे मंक्स का बैंड बनाया जाए, राइट, जिसमें से लीडर निकल कर आए स्वामी विवेकानंद। सेकंड ऑब्जेक्टिव क्या था, अब ये मंक्स का बैंड जो है वो फिलैंथ्रोपिक और चैरिटेबल वर्क्स आगे करे, राइट, जिसके लिए रामकृष्ण मिशन एस्टेब्लिश किया गया। हेडक्वार्टर कहां है इसका? बेलूर नियर कोलकाता। बहुत important point, right. It stands for religious and social reforms. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट देखिएगा, ये क्या कर रहा है, रिफॉर्म मूवमेंट है। तो Ramakrishna Mission is a reform movement, ध्यान दीजिएगा। बेस किस पर है? वेदांतिक डॉक्ट्रिन्स पर। तो अभी तक तीनों के तीनों, एक्सक्यूज मी, जो तीनों हमने रिफॉर्म मूवमेंट पढ़े है ना, ब्रह्म समाज पढ़ा, उसके बाद हमने आर्य समाज पढ़ा, और अब रामकृष्ण मिशन है। ये तीनों के तीनों अपनी स्टडीज को बेस कर रहे हैं वेदों पर, ठीक है। कोई नहीं कह रहा कि पुराणों को पढ़ो, है ना, कोई नहीं कह रहा कि मनुस्मृति को पढ़ना है, नहीं, ये कह रहे हैं वेद, वेदांत, उपनिषद, इनके ऊपर बेस करो अपनी डॉक्ट्रिन्स को, ठीक है। It emphasizes the development of the highest spirituality inherent in man. लेकिन जैसे ब्रह्म समाज बहुत ज्यादा सोशल रिफॉर्म्स, रिलीजियस रिफॉर्म की बात कर रहा है, आर्य समाज भी सोशल और रिलीजियस रिफॉर्म्स की बात कर रहा है, रामकृष्ण मिशन स्पिरिचुअलिटी की तरफ ज्यादा बढ़ रहा है। वो कह रहा है कि आप लोग जो है वो रिलीजियस रिफॉर्म्स, कल्चरल रिफॉर्म्स तो लाओ ही, लेकिन थोड़ा स्पिरिचुअल भी बनो, ठीक है, थोड़ा परमात्मा के साथ जुड़ने की, अपनी बॉडी की ज्योमेट्री को कॉस्मिक ज्योमेट्री के साथ जोड़ने का काम भी करो, राइट। योग जिसे कहते हैं ना, देखिए योग लोग ना बहुत योग समझते हैं लोग की एक्सरसाइज है, योग एक्सरसाइज नहीं है। योग का मतलब होता है एडिशन, जोड़ना। किसे जोड़ना है? अपनी बॉडी को ब्रह्मांड के साथ जोड़ना है, ठीक है, वो योग है, जुड़ना है आपको।
राइट। सो इस तरह की spirituality that is inherent in man, उस पर एम्फेसिस जो है वो दिया किसने? रामकृष्ण मिशन ने। This is the difference between Ramakrishna Mission and Brahmo Samaj and Arya Samaj, right. It runs many schools and hospitals and also help the society during the times of natural calamities like floods, earth, earthquakes, famines वगैरह, right? So yes, philanthropic और जैसे मैंने कहा ना कि चैरिटेबल वर्क्स शुरू करे, तो स्कूल शुरू करे, हॉस्पिटल शुरू करे और कई चैरिटेबल वर्क्स इन्होंने शुरू करे। बहुत important point. Vivekananda's followers included people of all strata, including princes and priests, right? So royal classes भी जो है वो विवेकानंदा के साथ जुड़ रही हैं। In 1893 he attempt, he attended the famous Parliament of Religions at Chicago. तो ये पॉइंट आप लोग जानते हैं, बहुत फेमस स्पीच वहां पर दी थी। उस स्पीच के बारे में डिस्कस हम मेंस के लिए करेंगे, ठीक है, मेंस वाले टॉपिक्स में। He delivered lecture on lectures, यहाँ पर एस इधर होना चाहिए था ना, lectures on Hindu philosophy as enunciated by Ramakrishna Paramahansa at various places in UK and so जैसा कि मैंने आपको बताया था ना कि कुछ Socio Religious Reform Movements का ये एजेंडा था कि पूरी दुनिया में हिंदुइज्म का डंका बजाना है, राइट। सो वो काम किसने किया है? रामकृष्ण मिशन में। लीडर कौन? Swami Vivekananda, right. He wanted to make society strong and free of social evils. Social evils कैसे? जैसे कि पोलीगैमी, जो, अ, वुमेन के साथ जितनी भी मतलब उनके साथ एट्रो, उन पर एट्रोसिटीज की जा रही हैं, फीमेल इन्फेंटिसाइड हो चाहे सती प्रथा हो, इन सब के खिलाफ उन्होंने बोला, राइट। लेकिन उतना एक्टिवली काम नहीं किया। ध्यान दीजिएगा, जिस, जितना एक्टिवली काम सोशल रिफॉर्म्स के लिए ब्रह्म समाज और आर्य समाज ने किया, उतना एक्टिवली काम सोशल रिफॉर्म्स के लिए रामकृष्ण मिशन ने नहीं किया। रामकृष्ण मिशन का ज्यादा ध्यान किस पर रहा? रिलीजियस रिफॉर्म्स पर और स्पिरिचुअलिटी के रास्ते पर ले जाने के लिए, ठीक है। तो इन्होंने हिंदुइज्म एज अ रिलीजन को रिफॉर्म करना और पॉपुलराइज करने का काम ज्यादा किया। ब्रह्म समाज और आर्य समाज सोशल रिफॉर्मिंग की तरफ ज्यादा झुके रहे, खास तौर पे ब्रह्म समाज, राइट। डिफरेंस है, ध्यान दीजिएगा, सवाल बनते हैं इन पर। His mission was to bridge the gulf between spirituality and the practical day to day life. देखिए आ गया ना पॉइंट, स्पिरिचुअलिटी के साथ डे टू डे लाइफ को जोड़ना है, right. He advocated the doctrine the service of all beings and considered life itself as a religion. बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट। देखिए हिंदुइज्म क्या है? क्या हिंदुइज्म एक रिलीजन है? तो स्वामी विवेकानंद ने कहा नहीं, हिंदुइज्म एक रिलीजन ना होकर हिंदुइज्म एक वे ऑफ लाइफ है। It's a way of life, एक लाइफस्टाइल है। आप इस्लामिक होते हुए भी आप हिंदू वे ऑफ लाइफ को फॉलो कर सकते हैं, आप क्रिश्चियन होते हुए भी आप हिंदू वे ऑफ लाइफ को फॉलो कर सकते हैं। It's a lifestyle, right.
तो जो लाइफ, जो जीवन है, राइट, उसको रिलीजन का रूप आप दे सकते हैं बाद में, लेकिन जो असल मैसेज है विवेकानंद का वो ये है कि Hinduism it's more like a way of life, it's a lifestyle rather than a religion. आप किसी भी रिलीजन में रहकर आप हिंदू लाइफस्टाइल को फॉलो कर सकते हैं, right. Vivekananda favoured using technology and modern sciences in service of mankind. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, मॉडर्न साइंसेस को लेकर क्या टेक है विवेकानंद का कि प्रोग्रेशन की तरफ बढ़ना चाहिए, ऑब्वियसली टेक्नोलॉजी की तरफ बढ़ना चाहिए, राइट। नेक्स्ट बात करते हैं प्रार्थना समाज की। सो आई होप आपको विवेकानंद, खैर बहुत बिल्कुल बेसिक कॉन्सेप्ट मैंने आपको बताया, ठीक है। मेंस में जब आपको ले जाऊंगा तो वहां पर हम डिटेल में जाएंगे, बट डिफरेंस आपको आर्य समाज, ब्रह्म समाज, रामकृष्ण मिशन में पता होना चाहिए। नेक्स्ट आता है आपका प्रार्थना समाज। अब प्रार्थना समाज 1860s 70s में डेवलप हुआ, यानी 1858 से 58 के बाद में, यानी कैपिटल इन्वेस्टमेंट का फेज चल रहा है अंग्रेजों का, ठीक है, ब्रिटिश राज आ गया है, ईस्ट इंडिया कंपनी खत्म हो चुकी है, ठीक। It was found by doctor Atmaram Pandurang with help of Keshav Chandra Sen 1867। So Keshav Chandra Sen के बारे में मैंने आपको बताया, केशव चंद्र सेन ब्रह्म समाज के एक्टिव पार्टिसिपेंट। 1867 तक आते आते तो उन्होंने अपना अलग जो है वो ब्रह्म समाज ऑफ इंडिया एस्टेब्लिश कर लिया था, ठीक है। और इनके केशव चंद्र सेन के आइडियाज जो थे वो बहुत ज्यादा रेडिकल थे एज कंपेयर टू देवेंद्रनाथ टैगोर। क्यों? क्योंकि इंटरकास्ट मैरिजेस और कास्ट बैरियर्स को तोड़ने का काम कर रहे थे, ठीक है। वहीं पर ही महाराष्ट्र में आत्माराम पांडुरंग, ठीक है, और ये जो मैंने आपको बताया था ना, दो भाई हैं आत्माराम पांडुरंग और दादा भाव पांडुरंग, ठीक है। उसके अलावा इनके और भी कई सारे पार्टनर्स हैं, बाद में आ, क्या बोलते हैं, रानाडे साहब भी जुड़ जाएंगे, खैर बाद में मेंशन करता है रानाडे साहब को। लेकिन पॉइंट मेरा ये है कि ब्रह्म समाज एस्टेब्लिश हुआ बंगाल वाले रीजन में, है ना, पंजाब वाले रीजन में आर्य समाज, पंजाब से लेकर हरियाणा से लेकर दिल्ली, उत्तर प्रदेश, बिहार तक आर्य समाज की हिट है राजस्थान में। बात आ जाती है गुजरात महाराष्ट्र की, तो गुजरात महाराष्ट्र में अब देखिए केशव चंद्र सेन जो है वो इंडिया, पैन इंडिया में ले जाना चाहते हैं ब्रह्म समाज को, और जब वो महाराष्ट्र में आते हैं तो उनको अपने आइडियाज से मिलते जुलते, केशव चंद्र सेन को अपने आइडिया से मिलते जुलते व्यक्ति जो है वो कौन मिलते हैं, आत्माराम पांडुरंग। और वो दोनों मिलके एक नया समाज एस्टेब्लिश कर लेते हैं जो कि ब्रह्म समाज की वैल्यूज उसमें भी हैं, लेकिन वो महाराष्ट्र से ज्यादा रेलेवेंट है, प्रार्थना समाज के नाम से एस्टेब्लिश हो जाता है महाराष्ट्र में, ठीक है। The Samaj suggested the worship of one almighty. Brahma Samaj जिस तरह कह रहा है ना कि अहम ब्रह्मास्मि, सभी मतलब सभी के अंदर ब्रह्मा वास करते हैं, है ना, एक ही ऑलमाइटी है, मोनोथीज्म। तो प्रार्थना समाज भी यही कह रहा है, ठीक है। केशव चंद्र सेन के ब्रह्म समाज में रहते रहते जो कास्ट सिस्टम के लिए आइडियाज थे, वो आइडियाज आपको प्रार्थना समाज में आते हुए नजर आएंगे। It advocated social reforms like it opposed the caste system. Caste system का विरोध करते हुए नजर आएंगे आपको महाराष्ट्र में। आगे मैं आपको समझाऊंगा, प्रोमिनेंट ब्राह्मण फैमिलीज की स्ट्रांग होल्ड थी महाराष्ट्र में, चाहे वो जमींदारी हो, चाहे वो अंग्रेजों के साथ मिलकर कोई काम करने की बात हो, है ना, मतलब ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेटिव सर्विसेज में एंटर करने की बात हो या ब्रिटिश नौकरियों की बात हो, जो अपर हिंदू क्लास और खासतौर पे ब्राह्मण फैमिलीज वो एंटर कर रही हैं, बाकी सब कास्ट जो है वो पीजेंट्स की तरह जीवन जी रही हैं महाराष्ट्र में, तो उसके खिलाफ जो है वो उन्होंने आवाज उठाई। इट एडवोकेटेड वुमेन्स एजुकेशन, महिलाओं की स्थिति, जैसे कि मैंने आपको समझाया ना, ऋग्वैदिक पीरियड से गिरती ही रही जब तक एटीन टेन्स के डेकेड में राजा राम मोहन रॉय ने एक्शन लेने नहीं शुरू किए, तब तक महिलाओं की स्थिति लगातार गिर रही थी, ठीक है। नाइनटीन सेंचुरी के पहले फर्स्ट हाफ से महिलाओं की स्थिति सुधरनी शुरू हुई और यही आइडियाज जो है वो महाराष्ट्र में प्रार्थना समाज के थे, ठीक है। It encouraged widow remarriage. With this end in view it opened widow widow ashrams. बहुत इंपॉर्टेंट है, प्रार्थना समाज ने विडो आश्रम्स ओपन किए, राइट। आगे डिटेल में हम जाएंगे इसमें। It was against child marriage and supported raising the age of marriage for both males and females. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मेल्स और फीमेल्स दोनों की एज बढ़नी चाहिए। अब ये प्रार्थना समाज या इन्हीं लीडर्स को फॉलो करते हुए आगे हमें और भी ऐसे जैसे बाल गंगाधर तिलक साहब डेवलप होते हुए नजर आएंगे, है ना। लेकिन बाल गंगाधर तिलक साहब की जो उनकी जो ऑर्थोडॉक्स अप्रोच है वो चाइल्ड मैरिज के सपोर्ट में दिखेगी कहीं ना कहीं। तो मैंने आपको बोला ना कि बहुत सारी ऐसी पर्सनैलिटी जैसे बीजी तिलक साहब हैं, बीजी तिलक साहब को सेलिब्रेट किया जाता है, लेकिन इनकी भी कुछ ऐसे ओपिनियंस हैं जो ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के, हम जो ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी के जो स्टूडेंट्स या जो भी इंटेलिजेंशिया है ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी का, राइट, उनसे जो है वो मेल नहीं खाएगा। जैसे बाल गंगाधर तिलक साहब चाइल्ड मैरिज के सपोर्ट में नजर आते हैं कई जगहों पर, ठीक है। लेकिन ऐसा उन्होंने क्यों किया, खैर धीरे धीरे एस्टेब्लिश करेंगे। मेंस के लिए जब मैं आपको पढ़ाऊंगा तब पर्सनैलिटीज के बारे में हम डिटेल में डिस्कस करेंगे, ठीक है। It also started a plan for adult literacy and hence it played a significant role in reforming the social practices which discriminated against women in society. तो अडल्ट लिटरेसी बढ़ाने की कोशिश की गई और वुमेन की स्थिति सुधारने की कोशिश की गई, किसके द्वारा? प्रार्थना समाज द्वारा, right. In order to end social evils it started institutions like orphanages. Orphanages शुरू किए गए। देखिए आज हमें प्रेजेंट डे सिचुएशन में हमें अनाथ बच्चे आज भी बहुत हैं, शहरों में भटकते हुए आपको नजर आ जाएंगे, लेकिन पहले बहुत ही ज़्यादा बुरा हाल था, बहुत ज़्यादा बुरा हाल था। मतलब खास तौर पे लड़कियां, लड़कियों को लेकर लोगों का ये था कि छोड़ देते थे, खुला छोड़ देते थे, मतलब समझ रहे हैं, या बहुत सारे लोग मर जाते थे बीमारियों से या युद्धों में मर जाते थे। तो अनाथ पहले बहुत, अनाथों की संख्या पहले ज़्यादा हुआ करती थी, राइट। तो ऑर्फनेजेस की ज़रूरत महाराष्ट्र में थी, जिसको शुरुआत की, जिसकी शुरुआत करी किसने, प्रार्थना समाज ने। बहुत important point. One of the main leaders of Samaj was Justice Ranade. M G Ranade साहब ने बाद में ज्वाइन किया, शुरुआत में नहीं, ध्यान दीजिएगा। शुरुआत हुई आत्माराम पांडुरंग साहब और केशव चंद्र सेन ने, लेकिन रानाडे साहब ने 1870s में आकर जो है वो ज्वाइन किया और रानाडे साहब प्रार्थना समाज को नेशनल लेवल पर लेकर गए, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ध्यान रखिएगा। Who believed that religion and society are inseparable and interact and interact and influence each other, right? So religion और सोसाइटी जो है वो एक दूसरे से नहीं हट सकते। भारत की सोसाइटी बहुत डीपली रिलीजियस है, राइट। सो दैट मीन्स अगर रिलीजन में अगर सोसाइटी में रिफॉर्म लाना है तो रिलीजन में रिफॉर्म लाना पड़ेगा, ऐसा जस्टिस रानाडे का मानना था, right. Under his leadership the movement got an all India character, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ठीक है। तो कई बार ये सवाल बनता है कि रानाडे साहब ने प्रार्थना समाज को एस्टेब्लिश किया, कुछ एक किताबों में मैंने लिखा हुआ देखा ऐसा, लेकिन ऐसा नहीं है। पांडुरंग साहब और केशव चंद्र सेन ने एस्टेब्लिश किया प्रार्थना समाज को, लेकिन उसको हाइट्स पर लेकर गए बाद में जब रानाडे साहब ने ज्वाइन किया, ठीक है। It was due to his efforts that Deccan education, बहुत important, Deccan Education Society M G Ranade साहब द्वारा एस्टेब्लिश की गई, जो कि आज तक एक्टिव है, was founded in 1884, which played an important role in propagation of education Deccan वाले एरिया में, right. He was, he also founded Widow Remarriage Association, बहुत important, eighteen nineteen, 1884 Deccan Education Society, जिसने कई यूनिवर्सिटीज के साथ जुड़कर कई कॉलेजेस को ओपन करने की जो मतलब शुरुआत करी, जो कि जो कॉलेजेस आज भी एक्टिव हैं डेक्कन वाले एरिया में, महाराष्ट्र कर्नाटका में, राइट। उसके अलावा विडो रिमैरिज को लेकर विडो, विडो रिमैरिज एसोसिएशन 1891 में एस्टेब्लिश किया गया to encourage and support widow remarriages, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट। नेक्स्ट बात करते हैं थियोसॉफिकल सोसाइटी के बारे में, ठीक है। देखिए आपको ऐसा लग रहा होगा बहुत सारे पॉइंट मिसिंग है, नहीं है वो मिसिंग, मेंस में जब मैं ले जाऊंगा तो वहां पर कवर करूंगा मैं, ठीक है। कॉन्सेप्ट डेवलप करना है हमें, मैंने बोला ना फैक्ट्स के लिए आपके पास बहुत सारे सोर्सेज हैं और बहुत सारे, मैं और किसी सोर्स को रेकमेंड नहीं करता, मैं कहता हूं एनसीईआरटी है, ठीक है। जो छोटे-छोटे फैक्ट हैं वो आपको एनसीईआरटी से उठाने हैं, बाकी मैं अपनी क्लासेस में, यूट्यूब सेशंस में, और Special Classes में बाकी बची खुची कसर मैं पूरी कर दूंगा, ठीक है। प्री के लिए, मेंस के लिए मैं एनसीईआरटी के बाद फिर बड़ी और किताबें बताऊंगा। एनसीईआरटी तो प्री के लिए कवर करनी है, मेंस के लिए फर्दर हम देखिए हमारा एजेंडा है हम मेंस के लिए रेडी हों। एक बार प्री के बाद मैं मेंस के लिए आपको तैयार कर दूंगा ना, फिर उसके बाद जब आप प्री देने बैठेंगे तो कोई सवाल नहीं चूकेंगे। आप ये सोचें कि प्री के लिए जो मैं पढ़ा रहा हूं उसी से ही प्री निकल जाए, तो ऐसा नहीं होगा। प्री के लिए जो मैं पढ़ा रहा हूं, फिर जब मैं मेंस के लिए पढ़ाऊंगा, उन दोनों को कंबाइंडली जब आप रिवाइज करेंगे तब जाके आपका प्री और मेंस दोनों निकलेगा, ठीक है। ध्यान दीजिएगा इस बात को खासा। खैर, the Theosophical Society was founded in United States in 1875 by Madam H.P. Blavatsky and Colonel M.S. Olcott, who were inspired by Indian thought and culture. अब देखिए, थियोसॉफिकल सोसाइटी यूएस में एस्टेब्लिश हो रही है। यूएस में कहाँ एस्टेब्लिश हुई, ठीक है, वेयर, आप मुझे कमेंट में बताएंगे, ठीक है। मैडम ब्लावस्की और कर्नल ऑलकॉट ने एस्टेब्लिश किया था थियोसॉफिकल सोसाइटी को। और ये जो थियोसॉफिकल सोसाइटी की जो थियोसॉफी है, ये थियोसॉफी जो है वो हिंदू ट्रेडिशंस, हिंदू कस्टम्स पर बेस्ड थी, ठीक है, हिंदू टीचिंग्स और लर्निंग्स पर बेस्ड थी। अब ये हिंदू टीचिंग और लर्निंग्स जो है वो यूएस तक कैसे पहुंच गई, ठीक है, तो बहुत सारे ऐसे ब्रह्म समाज, समझ रहे हैं, ब्रह्म समाज से ही बहुत सारे ऐसे फिलोसोफर्स थे, बहुत सारे ऐसे प्रोमिनेंट, अ, क्या बोलते हैं टीचर्स निकले हैं इंडिया से, जो ब्रिटेन में जाकर, यूएस में जाकर लेक्चर्स लिया करते थे, राइट। सो हिंदुइज्म क्या है, हिंदुइज्म की क्या, अ, मान्यताएं हैं, राइट, वो सब धीरे-धीरे प्रोपेगेट हो रहा था, right. Later in 1882 they shifted the headquarters of the society to Adyar on the outskirts of Madras. बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, 1882 पहले अडियार और फिर अडियार से मद्रास शिफ्ट हो गया उनका हेडक्वार्टर, ठीक है। In India the movement gained popularity when Annie Besant, अब इंडिया में थियोसॉफिकल सोसाइटी को हाइट्स पर कौन लेकर गया, तो Annie Besant assumed its leadership in 1907, जब कर्नल ऑलकॉट का निधन हुआ, ठीक है, तो फिर उसके बाद एनी बेसेंट जो है वो थियोसॉफिकल सोसाइटी की हेड बनी 1907 में। और देखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये, ये यहां पर केवल फैक्ट है। अब मैक्सिमम सोर्सेज टीचर्स आपको केवल इस फैक्ट पे आकर रोक देंगे। यहां पर मैं आपको एक बहुत इंपॉर्टेंट फंडा समझाता हूं। 1907 की कहानी याद है आपको? 1907 के आसपास क्या-क्या घटनाएं घट रही हैं? 1907 में सूरत स्प्लिट चल रहा है, राइट। इससे पहले 1906 में क्या हुआ, 1905 में क्या हुआ, ठीक है, बंगाल का विभाजन, मुस्लिम लीग की स्थापना, सूरत में कांग्रेस में स्प्लिट हो जाना, ठीक है। तो इसी बीच एनी बेसेंट का थियोसोफिकल सोसाइटी का हेड बनना, ठीक है, तो ये, ये सारे इवेंट आपस में कैसे जुड़ रहे हैं, क्या कोई कनेक्शन है या नहीं है? अगर वैसे तो मैंने मेंशन किया है पिछले किसी सेशन में, अगर कनेक्शन आपको नजर आता है तो तुरंत मुझे कमेंट में बताइएगा, और अगर नहीं आता है कनेक्शन आपको समझ में तो कोई बात नहीं, मेंस में जब आप कहानी को ले जाऊँगा तो वहां पर डिटेल में समझाऊँगा, या जब 1905, 1906, 1907 की कहानी जब समझा रहा हूँ, ठीक है, प्री के लिए भी, तो वहां पर एक्सक्यूज मी, वहां पर डिस्कस करेंगे कि एनी बेसेंट जब शक्ति में आई तो कांग्रेस में जो हो रहा था तो क्या रिलेशन है उनका आपस में, ठीक है, है relation. Theosophist believed in universal brotherhood of man. अब थियोसोफिस्ट की फिलॉसफी क्या है? यूनिवर्सल ब्रदरहुड ऑफ मैन। तो आ, वसुधैव कुटुंबकम की जो फिलॉसफी निकल कर आती है हिंदू, हिंदुइज्म से, उसको फॉलो कर रहे थे, right. They advocated the revival, अब बहुत इंपॉर्टेंट, रिवाइवल के लिए काम कर रहे हैं वो, ancient religions of Hinduism, Zoroastrianism and Buddhism. तो not just Hinduism but Parsi धर्म, जोरोस्ट्रानिज्म और बुद्धिज्म जो हेटेरोडॉक्स सेक्ट हैं, इन सब की जितनी भी अच्छी अच्छी बातें हैं उनको रिवाइव किया जाए। So theosophical movement was a reform movement और a revive movement, so it was a revivalist approach, ठीक है। They believed in transforming of soul, doctrine of reincarnation and karma. अब देखिएगा, ट्रांसमाइग्रेशन ऑफ सोल, यानी एक आत्मा जो है वो एक शरीर से दूसरे शरीर में चली जाती है, जन्म मतलब कि पुनर्जन्म होता है, राइट। डॉक्ट्रिन ऑफ रीइंकार्नेशन, अवतार आते हैं और कर्म पर, कर्मा की थ्योरी जो है वो इस पर वो आधारित। तो देखिए आत्मा को बुद्धिज्म जो है वो थोड़ा किनारे कर देता है, लेकिन रीइंकार्नेशन जो लेटर फेज ऑफ बुद्धिज्म रहा, राइट, तो महायान सेक्ट निकल कर आता है बुद्धिज्म, बुद्ध की जब मूर्तियाँ बनने लगी, जातका स्टोरीज जब फेमस हुई, तो बुद्धिज्म में भी दो फेजेस है, हीनयान वाला और महायान वाला, राइट। तो महायान बुद्धिज्म को फेवर करते हुए यहाँ पर ये नजर आएँगे आपको। तो society was inspired by the philosophy of Upanishads, Sankhya, Yoga and Vedantic traditions. तो इनके लिए लिटरेरी वर्क्स क्या क्या हैं, सोर्सेज क्या हैं, उपनिषद, सांख्या, योग और वेदांतिक ट्रेडिशंस। अब पुराण आपको अभी भी नहीं नजर आएँगे, देखिएगा पुराण ये भी नहीं फॉलो कर रहे हैं। खैर कुछ थियोसोफिस्ट ने जो है वो पुराण को भी फॉलो किया है, लेकिन वो पॉलिटिकल मूव था, उनका कोर जो है वो कहाँ छुपा है, इन्हीं पुरानी वेद, वेदांत, उपनिषदों में, ठीक है। It held that a special relationship could be established between person's soul and God by contemplation, prayer, revelation, etc. तो वही जो क्रिश्चियनिटी का है कि गॉड के साथ आपको प्रेयर से जुड़ना है, आपको सबमिट करना है, आपको बिलीव करना है गॉड में, ठीक। तो थोड़ा सा क्रिश्चियनिटी, थोड़ा सा बुद्धिज्म, थोड़ा सा जोरोस्ट्रानिज्म, थोड़ा सा ट्रेडिशनल हिंदू कस्टम्स, इन सबको जोड़कर उन्होंने अपनी फिलोसफीज तैयार करी, ठीक है।
The society tried to investigate the mystical laws of nature and power latent in human beings. बहुत इंपॉर्टेंट। हठ योग, हठ योग के लिए इन्होंने रिसर्च करनी शुरू करी कि ऐसे कैसे आप, ऐसे कैसे भिक्षुज जो हैं वो मतलब साधु इतने ठंडे इलाके में बैठे रहते हैं, हिमालय में कैसे तपस्या कर लेते हैं लोग, ठीक है। तो इस पर इन्होंने इन्वेस्टिगेशन शुरू किया कि ये जो इंटरनल स्ट्रेंथ है, लोग कई कई साल बगैर खाना खाए कैसे जिंदा रहते हैं, है ना। जो भारतीय भिक्षु हैं वो उन्होंने किए हैं ऐसे चमत्कार, है ना। तो ये जो लेटेंट मतलब जो पावर्स हैं ह्यूमन के अंदर, ठीक है, इनके ऊपर रिसर्च करनी शुरू करी थियोसॉफिकल सोसाइटी ने। उसके अलावा तांत्रिक स्टडीज पर भी स्टडी, अ, रिसर्च करी, ठीक है। Since the movement glorified Indian religious and philosophical traditions, it came to be allied with Hindu Renaissance, right? तो फिलोसॉफिकल ट्रेडिशंस को रिवाइव करने की कोशिश करी तो आप हिंदू रेनेसांस या Socio Religious Reform मूवमेंट के साथ थियोसॉफिकल सोसाइटी को जोड़कर पढ़ते हैं, ठीक है। आगे बात करते हैं, कुछ पॉइंट्स एनी बेसेंट के बारे में उठाते हैं, बिल्कुल बेसिक फैक्ट्स आप लोगों ने पढ़े ही होंगे ऑलरेडी, ठीक है। बॉर्न इन आयरलैंड इन 1847, अब एनी बेसेंट कहाँ से है? तो आयरलैंड से है। तो आयरलैंड पर अंग्रेजों ने कंट्रोल किया, तो ऑब्वियसली अगर आयरलैंड पर अंग्रेजों ने कब्जा किया है और तो भारतीयों के लिए सिंपैथी जो है वो नेचुरल है इनके लिए, ठीक है। Annie Besant was initially linked to socialist movement in Ireland. सबसे पहली अप्रोच क्या थी इनकी? सोशलिज्म। तो आयरलैंड में जो सोशलिस्ट मूवमेंट रहे उसके साथ जुड़ी रही Annie Besant, right. She arrived in India in 1893 and was closely associated with Theosophical Society. She raised her voice for equality of man and woman, rights of workers, land reform. तो जो सोशलिस्ट, अ, जो एजेंडाज हैं, ठीक है, जो, अ, क्या बोलते हैं, बर्गियोसी के खिलाफ बोलना है, कैपिटलिज्म के खिलाफ बोलना, women labour, man and women, इन सब के इक्वल राइट्स, तो ये सारे पॉइंट्स उन्होंने उठाए, ठीक है, मद्रास में रहते हुए। She was in awe of ancient Hindu religion and culture. तो और एनी बेसेंट ने बहुत कोशिश करी, अ, कि जो भारतीय जो हिंदू मिस्टिक्स हैं, जो हिंदू साधु संत हैं, उनके साथ जुड़े और समझें इन मिस्टिकल पावर्स को। In 1898 she established Central Hindu College at Banaras. बहुत important point, Central Hindu College जो बाद में बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी के रूप में 1916 में उसको इनॉग्रेट किया गया था, जहां पर गांधी जी ने पहली स्पीच दी थी अपनी, राइट। उसको एज अ कॉलेज एस्टेब्लिश किया था 1898 में किसने? एनी बेसेंट ने, ध्यान रखेंगे आप। She also participated actively in Indian freedom movement and started home rule movement along with Tilak 1916। तो होम रूल मूवमेंट आपको जब मैं समझाऊंगा तो एनी बेसेंट का क्या रोल है वहां पर मैं आपको डिटेल में बताऊंगा, ठीक है। She also published Commonweal and New India. बहुत इंपॉर्टेंट पब्लिकेशंस क्या क्या थी उनके, क्या क्या ऑथर किया उन्होंने, तो Commonweal and New India बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट।
She was chosen the first woman president of Indian National Congress and it at its annual session at Calcutta. मुझे बताएंगे विच ईयर, ठीक है, किस साल में इनको कैलकाटा के एनुअल सेशन में प्रेसिडेंट चूज किया गया था और इसके पीछे की कहानी क्या है, मेंस में जब ले जाऊंगा तो कहानी समझाऊंगा अच्छे से, ठीक है। This is the difference between pre and mains. Pre में आपको वो कहानी जानना जरूरी नहीं है, लेकिन मेंस में आपको समझाऊंगा एनी बेसेंट को ही क्यों चूज किया गया, क्या उनको स्केपगोट किया गया, क्योंकि फिर इस कैलकाटा के बाद का जो सेशन रहा ना, गांधी जी आ गए फिर, और फिर नाइनटीन ट्वेंटीज़ के बाद पॉलिटिकल जो है वो करियर ही खत्म हो गया एनी बेसेंट का, या उन्होंने खुद रिटायरमेंट ले लिया, समझेंगे हम क्या हुआ था। However, subsequently differences between Miss Besant's views and those of Congress and Gandhi relegated her to the background in political scene. तो यहां पर सवाल ये बनता है कि क्या गांधी जी के आने की वजह से और उनके कांग्रेस पर, अ, इन्फ्लुएंस बढ़ने की वजह से एनी बेसेंट जी का करियर जो है वो मतलब पॉलिटिकल सीन में क्या वो बैकग्राउंड में इसी वजह से गई, ठीक है, क्योंकि और भी बहुत सारे ऐसे लीडर्स हैं गांधी जी के आने की वजह से उनके पॉलिटिकल करियर जो हैं वो धीरे-धीरे श्रिंक होते हुए नजर आएंगे, ठीक है। Miss Besant felt that Montagu Chelmsford reforms were a means to free India, but Gandhi thought them inadequate and unacceptable. Difference क्या है बिल्कुल बेसिक बता दूं कि जो 1919 का जो काउंसिल्स एक्ट आया और उससे पहले जो मॉन्टेगू कैम्सफोर्ड रिफॉर्म्स लेकर आए गए, गांधी जी ने उसका विरोध किया, लेकिन बेसेंट कह रहे थे कि नहीं यही सही चीज़ है, ठीक है, क्योंकि इसके तहत फिर प्रोविंशियल इलेक्शंस होने जा रहे थे, इसमें जो है वो सेपरेट, अ, इलेक्टोरेट भी प्रोवाइड किए गए। आप मुझे बताएंगे कि किसे सेपरेट इलेक्टोरेट प्रोवाइड करने की बात हुई थी यहाँ पर 1919 में, तुरंत कमेंट में बताएंगे, जिसका सपोर्ट एनी बेसेंट कर रही थी, ठीक है। तो खैर जो अंदर की पॉलिटिक्स है आपको मेंस में जब ले जाऊंगा वहां पर समझाऊंगा कि कहानी में हुआ क्या था, ठीक है। As a result the Congress Amritsar session, बताएंगे मुझे कौन से ईयर का ये अमृतसर सेशन कौन से ईयर का था। She could not get through an amendment to the main political resolution to accept the Montagu Chelmsford reforms. पास नहीं हो पाया क्योंकि गांधी जी और अन्य कई कांग्रेस लीडर्स उसका विरोध कर रहे थे। She also felt that non-cooperation and boycott of foreign goods would lead to a very terrible impasse from which liberation will only come after cruel suffering. बहुत important point. Non cooperation movement और बॉयकॉट के लिए क्या यहां पर ना सवाल उठता है, एनी बेसेंट पर सवाल उठा है कि तुम अंग्रेज हो, तुम इसीलिए अंग्रेजों का साथ दे रही हो, तुम नॉन कोऑपरेशन और बॉयकॉट को कैसे गलत बोल सकती हो, ठीक है। ये सवाल उठे, आगे समझाऊंगा कि क्यों, क्या बहस थी और फिर एनी बेसेंट जी के क्या तर्क थे, गांधी जी के क्या वितर्क थे, राइट। सो, लेकिन बेसिक फंडा ये था कि एनी बेसेंट ये कह रही थी कि अगर लिबरेशन नॉन कोऑपरेशन और बॉयकॉट से मिला तो वो बहुत सफरिंग से होगा। क्यों? क्योंकि अंग्रेजों का साथ नहीं रहेगा और रिसोर्सेज की बहुत कमी हो जाएगी, जिस वजह से भुखमरी फैलेगी, गरीबी फैलेगी और ये सारी चीज़ें होंगी, ठीक है।
Miss Besant did not attend 1920 session at Nagpur. ठीक है, फिर एनसीएम को पास किया गया, फिर नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट चला, फिर उसके बाद वो पॉलिटिकल सीन से दूर हो गई। In the last 13 years of her life she gave up 1933 में उनकी जाके मृत्यु हुई, active participation in politics all together. 1920 से 1933 तक एक्टिव पार्टिसिपेशन नहीं किया, ग्राउंड वर्क वो करती रही। ठीक है, so this was Annie Besant. तो खैर डिटेल में जब मैं ये सारे इवेंट्स आपको समझाऊँगा, ठीक है, सूरत स्प्लिट से लेकर एनी बेसेंट कैसे एक्टिव हुई होम रूल मूवमेंट में, और फिर, अ, कैलकटा का सेशन, अमृतसर का सेशन, नागपुर का सेशन, नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट आया, ठीक है, तो वहाँ पर एनी बेसेंट की सिचुएशन आपको मैं धीरे धीरे क्लियर करता जाऊँगा। नेक्स्ट आता है वेद समाज पर। वेद समाज क्या है समझते हैं। Known as Brahmo Samaj of South India. So Ved Samaj is basically Brahmo Samaj of South India influenced by Brahmo Samaj, right? It was established by K Shriharlu, uh, sorry, Sridharlu Naidu. So K Naidu या नायडू साहब आप याद रख सकते हैं, ब्रह्म समाज ऑफ साउथ इंडिया उन्होंने एस्टेब्लिश किया, came to be known as Ved Samaj. He was inspired by Keshav Chandra Sen. अब बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, किससे इंस्पायर्ड हैं? देवेंद्र नाथ टैगोर से, राजा राम मोहन रॉय से या केशव चंद्र सेन से? सो केशव चंद्र सेन से, right. While the latter was on, was on visit to Chennai in 1864। तो देखिए अभी 1866 में जाकर, 65 66 में जाकर उनको जो है वो निकाला जाएगा और वो अलग करेंगे अपने आप को। तो अभी तक केशव चंद्र सेन क्या कर रहे हैं, पंजाब वाले एरिया में, उत्तर प्रदेश वाले एरिया में, चेन्नई, मद्रास प्रेसिडेंसी, बॉम्बे प्रेसिडेंसी जाकर जो है वो ऐसे बंदे ढूंढ रहे हैं, ऐसे सोशल रिफॉर्मिस्ट को ढूंढ रहे हैं जो ब्रह्मो समाज के आइडिया से इत्तेफाक रखें और भले ही अपना अलग जो है वो एक इंस्ट्रूमेंट क्रिएट करें, ठीक है, लेकिन आइडियोलॉजी जो है वो ब्रह्म समाज की ही हो। वही साउथ इंडिया में हुआ। साउथ इंडिया में जाकर वो के नायडू साहब से मिले, ठीक है, लेकिन के नायडू साहब को समझ आई या उसी डायरेक्शन में वो काम कर रहे थे जिस डायरेक्शन में केशव चंद्र सेन काम कर रहे थे, ठीक है। तो के नायडू साहब ने केशव चंद्र सेन के इन्फ्लुएंस में आकर वेद समाज एस्टेब्लिश किया, that came to be known as Brahmo Samaj of South India because it was clearly influenced by the Brahmo Samaj, right? While the latter was on visit to Chennai in 1864. Its philosophy is similar to that of Brahmo Samaj in theistic principles. So monotheism, Ved Upanishad की सेल्फ स्टडी करो, राइट, कास्ट बैरियर्स को तोड़ो, ये सारे आइडियोलॉजीज जो ब्रह्म समाज के थे वही वेद समाज के थे। Ved Samajis were in opposition to all sectarian views and caste distinctions. So दक्षिण भारत में ऐसा नहीं है कि केवल दक्षिण भारत में कास्ट सिस्टम ही बहुत ज्यादा स्टिफ है, महाराष्ट्र में भी था, बंगाल वाले रीजन में भी था, लेकिन Madras presidency, Bombay presidency, Bengal presidency, ये अंग्रेजों की स्ट्रांग होल्ड थी यहाँ पर। अगर अंग्रेजों की स्ट्रांग होल्ड है तो automatically western studies, western sciences की भी स्ट्रांग होल्ड हुई होगी, राइट। तो यहाँ से जो है वो एनलाइटमेंट निकलता हुआ नजर आएगा आपको। सो मद्रास में अगर ऐसा इंटेलिजेंशिया डेवलप हो रहा है जो वेस्टर्न आइडियाज को अडॉप्ट कर रहा है या जो अन्य इंटेलिजेंशिया के साथ कनेक्ट करने का काम कर रहा है, ठीक है, तो कोई जो है वो हैरत की बात नहीं है। आपको सेंटर्स, आपको Socio Religious Reform मूवमेंट के सेंटर्स आपको बॉम्बे प्रेसिडेंसी, बंगाल प्रेसिडेंसी और मद्रास प्रेसिडेंसी में से निकलते हुए नजर आएंगे, ठीक है। They were against polygamy and child marriage and supported widow remarriage. So all the, uh, uh, क्या बोलते हैं, जो सोशल चेंजेस ब्रह्म समाज लाना चाहता था वही वेद समाज लाना चाहता था। नेक्स्ट बात करते हैं परमहंस मंडली के बारे में, ठीक है। Atmaram Pandurang along with Balkrishna Jayakar and Dadoba या Dada Bhau Pandurang founded Paramhans Mandali in Mumbai in 1849-50। बाद में आत्माराम पांडुरंग और केशव चंद्र सेन जो है वो क्या बनाते हैं, प्रार्थना समाज बनाते हैं। लेकिन प्रार्थना समाज से पहले, जब तक केशव चंद्र सेन के इन्फ्लुएंस में ये लोग नहीं आए थे, उससे पहले ये लोग परमहंस मंडली एस्टेब्लिश कर चुके थे, ठीक है। तो महाराष्ट्र वाले रीजन देख रहे हैं, बॉम्बे प्रेसिडेंसी ना, Bombay presidency, Madras presidency, Bengal presidency या कैलकाटा प्रेसिडेंसी, ठीक है। सो मद्रास प्रेसिडेंसी में नायडू साहब हैं, ठीक है। बॉम्बे प्रेसिडेंसी में पांडुरंग ब्रदर्स हैं, ठीक। उसके अलावा रानडे साहब भी होंगे, धीरे धीरे और भी कई सारे एक्टिविस्ट आएंगे, लेकिन 1850s में पांडुरंग ब्रदर्स हैं। इन दोनों पर इन्फ्लुएंस जो है वो किसका होगा, ब्रह्म समाज का होगा, जो कि कहां से एस्टेब्लिश होता है, बंगाल से, ठीक है। जब परमहंस मंडली पे ब्रह्म समाज का, ब्रह्म समाज का इन्फ्लुएंस होगा तो यहाँ पर प्रार्थना समाज, जब नायडू साहब पर ब्रह्म समाज का इन्फ्लुएंस होगा तो यहाँ पर वेद समाज, ठीक है। It was linked to the social reforms in Maharashtra. तो अपने अपने एरिया की अपनी अपनी समस्याएं हैं ना, महाराष्ट्र की अपनी समस्याएं थी, मद्रास की अपनी समस्याएं थी, बंगाल की अपनी समस्याएं थी, right. It supported monotheism, widow remarriage, women's education and opposed discrimination based on caste. So वही सारे पॉइंट्स जो ब्रह्म समाज जिसके विरोध में था, राइट, वही सब जो है वो परमहंस मंडली भी कर रही थी। सोशल इविल्स तो वही है ना, चाहे बॉम्बे प्रेसिडेंसी हो, बंगाल प्रेसिडेंसी हो, मद्रास, सोशल इविल्स तो वैसे ही रहेंगे, ठीक है। नेक्स्ट आएगा स्वामी नारायण सेक्ट क्या है, देखिएगा। ये earliest, earliest socio religious reform movements में से एक है, ठीक है। Establish by Swami Sahajanand in early nineteen century, 1801 में, in Gujarat. This sect propagated monoism and denounced the ritualistic Vaishnava practice which had become prevalent at that time. So Gujarat में जो वैष्णव रिचुअलिस्टिक प्रैक्टिसेस हैं, जबकि खुद ये वैष्णविज्म से जुड़े हुए हैं स्वामी नारायण सेक्ट, ठीक है। स्वामी नारायण एक व्यक्ति का नाम है, इनके द्वारा स्वामी सहजानंद को ही स्वामी नारायण कहा गया, ठीक है।
गुजरात वाले में मोनोइज्म को एस्टेब्लिश करते हुए नजर आए, राइट, कि एक ईश्वरवाद होना चाहिए, बहु ईश्वरवाद नहीं होना चाहिए। This movement also focused on vegetarianism and renunciation of intoxicating and sedative substances. तो it was more like a religious reform movement, right, social reform movement नहीं है, it's a religious reform movement. Swaminarayan sect Gujarat से शुरू होता है 1801 से। नेक्स्ट आएगा जात पात तोड़क मंडल। अब ये जात पात तोड़क मंडल जो है वो आपको आर्य समाज से निकलता हुआ नजर आएगा, ठीक है, क्योंकि आर्य समाज जाति पाति के खिलाफ बोल रहा है, right. It was formed on the initiative of Bhai Parmanand in annual congress of Arya Samaj in 1922 at Lahore. तो पंजाब वाले एरिया से शुरू होता है ये, पंजाब हरियाणा में बहुत एक्टिव रहता है जात पात तोड़क, कि जात पात का जो पूरा सर्कल है पंजाब हरियाणा में इसको अच्छे से तोड़ा जाए। It aimed at abolition of caste system and untouchability, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट, ठीक है। सो ध्यान रखना है आपको जात पात तोड़क मंडल क्या है। आगे मेंस में जो आपको ले जाऊंगा मैं वहां पर बात करेंगे इनके बारे में डिटेल में, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं prominent woman reformers of nineteen century की, कुछ वुमन रिफॉर्मर्स की बात करते हैं, ठीक है। सबसे पहले Pandita Ramabai, she played an significant role in the field of women education. Arya Mahila Samaj establish किया, बहुत इंपॉर्टेंट। पंडिता रमाबाई के साथ क्या जोड़ेंगे आप? आर्य महिला समाज, आर्य समाज बट फॉर महिला। तो जितने भी आर्य समाज की खूबियां हैं, राइट, वो जोड़ लीजिए, लेकिन महिलाओं के लिए कर रहे हैं ये काम specifically. Women rights and widow remarriage के लिए काम किया Pandita Ramabai. Next, sister Subba Lakshmi, she was herself a child widow but received education and became the first Hindu woman to graduate in Madras Presidency. Madras Presidency का जो मद्रास डिग्री कॉलेज था मद्रास में, वहां से पहली महिला थी जो ग्रेजुएट होकर निकली, याद रखेंगे आप, सिस्टर सुब्बा लक्ष्मी, ठीक है। Having experienced the agony and she was a child widow, ठीक है, बहुत छोटी उम्र में विडो हो गई थी वो। Faced by widows, she dedicated her life for upliftment of their condition and women education. She founded, बहुत इंपॉर्टेंट, शारदा लेडीज यूनियन 1912, 1912 में ही वो ग्रेजुएट हुए थे और ग्रेजुएट होते ही उन्होंने शारदा लेडीज यूनियन शुरू किया to provide platform for housewives and other women to promote consciousness among them regarding social problems and to encourage them to educate themselves. So she was one of the pioneer feminist of India. तो फेमिनिज्म को आगे एज सेपरेट टॉपिक जब मैं डिस्कस करूंगा तो वहां पर पंडिता रमाबाई को, वहां पर सुब्बा लक्ष्मी जी को हम डिटेल में समझेंगे, ठीक है। But one of the pioneers in मतलब in the field of feminism in India आप पाएंगे किसे, सुब्बालक्ष्मी जी को। अब मैंने आपसे एक सवाल पूछा था कि पेट्रियार्की के खिलाफ सबसे पहले कदम उठाए किसने, ठीक है, तो मुझे उसका जवाब आप कमेंट में दीजिएगा। Special क्लासेस में मैंने डिस्कस किया है पेट्रियार्की के खिलाफ पहली बार किसने बोलना शुरू किया, right. She also founded the Sharda Illam और विडोज होम, बहुत इंपॉर्टेंट, बहुत ही ज्यादा important point, which rehabilitated and educate educated child widows in Madras. In 1922, she inaugurated Lady Willingdon Training College and Practice School and was its first principal. In 1927, she established Sharda Vidyalaya under the aegis of Sharda Ladies Union. तो ये डायरेक्ट फैक्ट्स हैं, इसमें मैं समझाने का कुछ नहीं है, ठीक है। ये डायरेक्ट फैक्ट्स हैं कि इन्होंने क्या-क्या, अ, मतलब जो है वो स्टेप्स उठाए अपनी तरफ से, तो बहुत सारे स्टेप्स उठाए हैं, देख ही रहे हैं आप, ठीक है। लेडी विलिंगडन ट्रेनिंग कॉलेज, तो, अ, वोकेशनल ट्रेनिंग देते हैं, मतलब ऐसी स्किल्स डेवलप करते हैं महिलाओं में जिससे वो अपने लिए रोजगार प्रोक्योर कर सकें, राइट। उसके अलावा विडो, अ, विडो होम है, जो चाइल्ड विडो, छोटी-छोटी लड़कियां जो विडो हो जाती हैं उनको एजुकेशन प्रोवाइड करना और अपने पैरों पर खड़े करने का काम करना, राइट। उसके अलावा शारदा विद्यालय एस्टेब्लिश किया गया, सेम काम करता है वो लड़कियों को एजुकेट करने का। She also established Shri Vidya Kalanilayam, a school for adult women at, uh, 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 Mylapore in, in 1942, right. So बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये किनके बारे में, सिस्टर सुब्बालक्ष्मी, ठीक है। डेफिनेटली आप याद रखेंगे इन सारे फैक्ट्स को, रिवाइज कीजिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है ये। नेक्स्ट पर बात करते हैं महारानी तपस्विनी या गंगाबाई जी के बारे में। She was among the breed of reformers who believed that society had to be reformed from within. So Bengal वाले रीजन में पाइनियर महिला रिफॉर्मर के रूप में निकल कर आएंगी गंगाबाई जी, बहुत important point. She set up Mahakali Pathshala at Calcutta in 1893 to propagate female education without foreign influence, without foreign influence, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट। सो महालक्ष्मी, महाकाली पाठशाला आपको ध्यान रखना है, महारानी तपस्विनी के साथ जुड़ा है। Her school was successful and soon it spread into various branches in Calcutta. तो लेकिन बंगाल वाला रीजनल है ये, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं हमारे विद्यासागर जी। विद्यासागर जी के बारे में आगे मैं आपको डिटेल में भी पढ़ाऊंगा, ठीक है। मेंस में तो हम काफी डीप में जाकर पढ़ेंगे विद्यासागर जी के बारे में। He was one of the most significant scholars and reformer of nineteen century, ठीक है। विद्यासागर जी के बारे में काफी सारी बातें मैं ऑलरेडी बता चुका हूं Special क्लासेस में, right. He encouraged the study of Sanskrit by non-Brahmins and challenged the Brahminical hegemony.
हिंदू कॉलेज ज्वाइन किया था इन्होंने, ठीक है। और ब्राह्मणों, ब्राह्मण ही क्यों संस्कृत पढ़े, नॉन ब्राह्मण्स भी पढ़ सकते हैं, इस पर एम्फेसिस देना शुरू किया, ठीक है। पाइनियर थे इस काम के लिए। His efforts were responsible for the passage of Hindu Woman Marriage Remarriage Act in 1856, right? So Dalhousie के टाइम में एक्टिव रहे ही है, फिर उसके बाद कैनिंग के टाइम में एक्टिव रहे और हिंदू वुमेन रीमैरिज एक्ट को जो है वो पास करवाया ईश्वर चंद्र विद्यासागर ने। और भी बहुत सारे काम किए, आगे अलग से ईश्वर चंद्र विद्यासागर जी को मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा, ठीक है। यहाँ पर केवल हम देख रहे हैं कि वुमन अपलिफ्टमेंट के लिए किस किस ने काम किया, राइट। नेक्स्ट डी के कार्वे साहब आएंगे। He played an important role in the efforts towards educating widows to make them self-sufficient and end their oppression. He set up Widow Remarriage Association in 1893. ठीक है, D P, D K Karve 1893 Widow Marriage Association, बहुत important. A teacher at Fergusson College, Pune, Maharashtra वाले रीजन में active. Himself he established the first woman university of India in 1916. बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट। डी के कार्वे। दूसरा पॉइंट ये कि फर्गसन कॉलेज के खुद टीचर थे, ठीक है, पुणे में था फर्गसन कॉलेज, और पहली वुमेन यूनिवर्सिटी 1916 में शुरू करी। नेक्स्ट आएंगे Vishnu Shastri Pandit ji. He dedicated his life for the betterment of conditions of widows in the country. He translated Vidhwa Vivaha into Marathi as well as established Widow Remarriage Association in 1850. So बहुत इंपॉर्टेंट है ये विधवा विवाह, एक जो है वो, अ, लिटरेरी वर्क है, उसको मराठी में कन्वर्ट करने का, ट्रांसलेट करने का काम किसने किया? विष्णु शास्त्री पंडित, ताकि महाराष्ट्र की सोसाइटी में विडो रिमैरिज को लेकर जागृति बढ़ सके, ठीक है। उसके अलावा कई सारे एक्ट्स आए ब्रिटिश गवर्नर जनरल्स के अंडर, उन एक्ट्स को भी देख लेते हैं, ठीक है। Prohibition of female child infanticide 1967-69, governor general थे जॉन शोर, और सब्जेक्ट क्या था? Female infanticide were declared as crime as equal to murder. Murder के बराबर का क्राइम जो है वो घोषित किया गया, देखिए 1767-69 में, ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट। उसके बाद नेक्स्ट चाइल्ड इन्फेंटिसाइड प्रोहिबिशन 1795 1804, शोर और वेलेजली ने काम किया, infanticide was prohibited by law. उसके बाद abolition of sati 1829, Bentinck sati was abolished. Abolition of slavery 1843, Ellenborough slavery was declared illegal. Hindu widow remarriage act बहुत important, 1856 Canning remarriage act, widow remarriage, uh, was recognise, right. So ये तो मैंने आपको बताया विद्यासागर साहब एक्टिव थे इस समय, तो ये एक्ट आपको ध्यान रखने हैं, सवाल बनते हैं इन पर, ठीक है। उसके बाद सिविल मैरिज एक्ट आया 1872 का, राइट, या ब्रह्मो मैरिज एक्ट भी कह सकते हैं आप इसको। नॉर्थ ब्रुक थे उस समय, इंटरकास्ट मैरिज को रिकॉग्नाइज किया गया। एज ऑफ कंसेंट एक्ट आया 1891 में, लैंसडाउन थे उस समय governor general, viceroy.
मिनिमम एज जो है वो 12 साल की गई, 10 से बढ़ाकर 12 साल की गई थी। 1961 में 8 से बढ़ाकर 10 की गई थी, ठीक है। शारदा एक्ट आता है 1930 में, इरविन थे उस समय, मिनिमल एज जो है वो 14 साल की गई। और फिर हिंदू वुमेन प्रॉपर्टी एक्ट आता है 1937 में। ये मैंने सवाल भी पूछा था कि महिलाओं के लिए, हिंदू महिलाओं के लिए प्रॉपर्टी एक्ट कब आया है, ठीक है, तो 1937 में आया। लिनलिथगो थे उस समय, property rights for Hindu women है। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट कुछ महिलाओं से रिलेटेड या जनरली सोशल रिफॉर्म के एक्ट जो है वो अंग्रेजी शासन में पास किए गए हैं। उसके अलावा और भी बहुत सारे हैं, मेंस के लेवल पर ले जाऊंगा तो वहाँ पर डिस्कस करेंगे, ठीक है। इनको आप डेफिनेटली नोट कर लीजिएगा। इनमें अभी मैं समझा नहीं रहा हूँ इनको, मैं जैसे जैसे कहानी आगे बढ़ेगी वैसे वैसे इन सबको मैं समझाऊंगा भी। अभी तो केवल एनलिस्ट कर दिए मैंने ये, डेफिनेटली आप इन्हें नोट करेंगे, ठीक है। सो आज का सेशन हमारा यहाँ खत्म होता है। इन सभी सेशंस के पीडीएफ आपको कहाँ से मिलेंगे? मेरे Telegram channel Chauhan sir history. अगर आप मुझे सपोर्ट देना चाहते हैं अपना और चाहते हैं कि आपको 10% डिस्काउंट मिले तो डेफिनेटली सब्सक्राइब करें। This is the right time to subscribe अगर आप थॉरली प्रिपेयर करना चाहते हैं तो, ठीक है। मेरा कोड यूज़ कीजिएगा CHAUHANSIR history, आपको डिस्काउंट मिलेगा। उसके अलावा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए वीडियोस को ज़्यादा से ज़्यादा अपने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर। चैनल सब्सक्राइब नहीं किया तो डेफिनेटली सब्सक्राइब कीजिएगा, ठीक है। सो आज के सेशन को मैं यहाँ कंक्लूड करता हूँ, मिलता हूँ आपसे अगले सेशन में। तब तक के लिए अपना ध्यान रखिए। Take care, have a nice day.